गुड मॉर्निंग। चलो जी, CORPORATE VALUATION जैसा कि मैंने आपसे कहा था, थोड़ा सा लेट हूँ, ठीक है सर। CORPORATE VALUATION जो है ना सर, वो ओल्ड सिलेबस में मर्जर एंड एक्विजिशन उसके साथ जुड़ा हुआ है CORPORATE VALUATION। न्यू सिलेबस में तो अलग चैप्टर है। तो अगर मैं बेसिकली बात करूँ तो मर्जर एंड एक्विजिशन को मैंने merger and acquisition old syllabus को उसको दो पार्ट में बांट दिया। उसमें से कुछ क्वेश्चंस मैंने CORPORATE VALUATION में ले लिया, कुछ क्वेश्चंस वो मर्जर एंड एक्विजिशन में, जिसमें एक कंपनी दूसरे कंपनी को परचेज कर रही है वो मर्जर एंड एक्विजिशन में ही डले हुए हैं। CORPORATE VALUATION में वैल्यूएशन हमें FIRM की वैल्यू निकालनी होती है, free cash flow to the firm and free cash flow for equity, हमें ये चीज़ें निकालनी होती हैं। देखिए कि हमें क्या करना है CORPORATE VALUATION में कवर। तो साहब ऐसा है, CORPORATE VALUATION में जो कवर होगा वो सबसे पहले होगा इकोनॉमिक वैल्यू एडेड, ईवी। अच्छा, फिर free cash flow for firm, free cash flow for equity, इससे हम निकालेंगे value of equity and value of firm, ठीक है। कुछ एक और टॉपिक है, एक ही क्वेश्चन है लेकिन आता है, वैल्यू ऑफ स्ट्रैटेजी निकालना पड़ेगा कि यार हम न्यू स्ट्रैटेजी एडॉप्ट कर रहे हैं तो पुराने से और नए से उस स्ट्रैटेजी की एक्चुअल में वैल्यू कितनी है, तो भाई उस स्ट्रैटेजी से जितना फ़ायदा है वो उसकी एक्चुअल वैल्यू होगी। ऐसा कुछ करवाने वाला हूँ। बिजनेस, यार किसी भी बिजनेस को खरीदना है तो उसकी वैल्यू की तो ज़रूरत पड़ेगी, और उसकी वैल्यू निकालने का और एक तरीका है, और कौन सा तरीका है, एक अप्रोच है जिसका नाम होता है चॉप शॉप अप्रोच या ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच, ठीक है। उसके बाद इंटरेस्ट कवरेज रेशियो एक ही क्वेश्चन है तो ये कोई कॉन्सेप्ट है नहीं। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो पहले भी सर आपने CA इंटर में पढ़ा हुआ है, तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो में कुछ जो मुश्किल टॉपिक माना गया है, जितने मुझे कमेंट्स आते हैं कि सर ये समझा दीजिए डिटेल में, हालाँकि अभी तो रिवीजन क्लास है, डिटेल में समझने का टाइम नहीं है आपके पास, पर फिर भी मैं कोशिश करूँगा। अ, मुझे सजेशन भी मिले रिवीजन वीडियो में कि सर जो मुश्किल टॉपिक है उस पर ज़्यादा फोकस किया करो, उस पर ज़्यादा टाइम दे दो, चल जाएगा। इट मीन्स कुछ बच्चों को कहना कि हमको गियरिंग ऑफ बीटा समझ में नहीं आया, levered beta, unlevered beta, beta of equity, beta of debt, overall beta, asset beta, beta beta में पूरा टेंशन हो, कोई बात नहीं। तो सर स्टार्ट कहाँ से करेंगे, बिना टाइम पास किए स्टार्ट करेंगे हम इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। क्या होता है साहब ईवी, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड आखिर होता क्या है सर, ये बता दीजिए।
होता क्या है ये तो मैंने डिस्कस कर चुका, निकालना कैसे वो हम क्वेश्चंस के साथ समझ लेंगे, पर फिर भी मैं किसी भी FIRM की वैल्यू निकालना होता है। वैल्यू का मतलब मेरी बात समझने की कोशिश करो। मैं आपसे ये कहता हूँ कि कोई भी कंपनी जितना कमाती है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से कंपनी का परफॉर्मेंस चेक नहीं किया जा सकता। Profit after tax main company की बचत नहीं है, उसमें से हम अगर जो कैपिटल प्रोवाइडर है, चाहे इक्विटी शेयर्स ले लीजिए या प्रेफरेंस शेयर लीजिए, उनका भी कॉस्ट माइनस कर दे, उनकी जो एक्सपेक्टेशन है वो भी दे दे, हालाँकि एक्चुअल में देंगे नहीं पर वो भी दे दे। सर डिविडेंड क्या? डिविडेंड नहीं बेटे, मैं डिविडेंड की बात नहीं कर रहा हूँ, उनका एक्सपेक्टेशन जैसे केई वगैरह आप निकालते, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, वो सब माइनस करने के बाद भी अगर कंपनी के पास कुछ बच गया तो हम कहते हैं हाँ जी अब कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है। It means हमें सारे खर्चे माइनस करने हैं। इसके अलावा जो शेयर होल्डर्स है उनका कॉस्ट भी माइनस करना। मैं फिर से बोल रहा हूँ, शेयर होल्डर का कॉस्ट, शेयर होल्डर का डिविडेंड नहीं, डिविडेंड तो कंपनी अपनी इच्छा से देती है, मैं डिविडेंड की बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ शेयर होल्डर जो एक्सपेक्ट कर रहा है कंपनी से वो भी माइनस कर दीजिए। उसके बावजूद भी अगर कुछ बचता तो हम कहते हैं वाह, ऐसी कंपनी का ईवीए, ईवीए पॉजिटिव है। ऐसा नहीं है कि नेगेटिव नहीं आ सकता, नेगेटिव भी आ सकता है, अ, क्योंकि नोशनल है वो तो एक्चुअल है नहीं, तो वो भी आ सकता है। तो हम अगर नेगेटिव ईवीए है, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड, तो हम कहते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। अगर पॉजिटिव ईवीए है तो कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है। हमें करना क्या होता है, हमें सारे खर्चे माइनस करने होते हैं, डेट के भी सारे, सब कुछ, इक्विटी के भी, प्रेफरेंस के सारे खर्चे माइनस करने के बाद वो बस इतना ही था। तो वही काम किया है। ये, ये एग्जाम्पल है, पहले ये एग्जाम्पल मैं समझा देता हूँ, बात बिल्कुल आसानी से समझ में जाएगी, फिर मैंने क्या लिखवाया है वो डिस्कस करता हूँ। तो इस एग्जाम्पल में साहब ऐसा है कि किसी कंपनी का आपको इक्विटी शेयर कैपिटल दिया हुआ है पाँच पचास हज़ार पाँच लाख रुपए का, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दिया हुआ है, डेट दिया हुआ है, ईबीआईटी है दो लाख दस हज़ार। ईबीआईटी का मतलब समझाओगे इसमें से क्या-क्या माइनस करना है? ईबीआईटी का मतलब इसमें से क्या-क्या माइनस, क्या सब कुछ माइनस हो चुका है। अभी इंटरेस्ट माइनस नहीं हुआ, मतलब डेट का कॉस्ट माइनस नहीं हुआ, टैक्स माइनस नहीं हुआ, और क्या प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी उसका भी कॉस्ट माइनस नहीं हुआ। टैक्स दिया, केई दिया है पंद्रह परसेंट, कैलकुलेट ईवी। अगर मैं कहूँ कि नॉर्मल सिचुएशन में मैं क्वेश्चन करूँ तो ये दिख रहा है नॉर्मल, ये क्या है जी? ईबीआईटी, ईबीआईटी लिखा दो लाख दस हजार, इंटरेस्ट सीधा दो लाख का दस परसेंट कितना हो गया? बीस हजार। अर्निंग बिफोर टैक्स है, इसी में से टैक्स माइनस कर दिया तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब मैंने कहा अर्निंग आफ्टर टैक्स में क्या सभी खर्चे माइनस हो गए? यस, इंटरेस्ट तो माइनस हो गया, मतलब डेट का तो माइनस हो गया, बस किस किस का माइनस करना बाकी है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर और इक्विटी शेयर होल्डर। तो हम कहते हैं कि चलो पहले एक प्रेफरेंस शेयर तीन लाख का बारह परसेंट माइनस कर देते हैं, तो ये हो गया छत्तीस हज़ार माइनस। और इक्विटी शेयर होल्डर का कॉस्ट कितना है? पंद्रह परसेंट, कितने पे? पाँच लाख पे, तो पाँच लाख का पंद्रह परसेंट कितना होता? पचहत्तर हज़ार, ये भी माइनस कर दिया। उसके बावजूद भी हमारे पास पैसा बच गया, तो हम कहते हैं कि पॉजिटिव ईवीए है। ये एक तरीका है, लेकिन ना ये हर क्वेश्चन पे अप्लाई नहीं होता है ये वाला मेथड, इसलिए हम इस मेथड से करते हैं। इसमें करना कैसे होता है? बोले ईबीआईटी में से साहब इंटरेस्ट माइनस मत कीजिए, हम वो बाद में माइनस कर देंगे। हालांकि इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग्स भी होता है, हमने कहा वो सब हम बाद में देख लेंगे। अच्छा, तो ईबीआईटी में से सीधा हमने क्या माइनस कर दिया? टैक्स, सीधा इसी का निकाल लिया। लेकिन सच्चाई आपको पता है, इसका टैक्स नहीं निकलता साहब, किसका निकलता है? Earning after, earning before tax पे टैक्स कैलकुलेट होता है। हमने कहा वो हो जाएगा ना यार, ऑटोमेटिक आपको विश्वास नहीं होगा, आंसर बाईस हजार ही आएगा, पर बाईस हजार लाने का हमारा तरीका दूसरा होगा बस। ठीक है सर, देख लेते हैं। तो मैंने क्या किया बेटे, इस पे बड़ा कंफ्यूजन है यार, इंस्टीट्यूट के क्वेश्चंस, क्वेश्चन है जिसमें प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी है, वो वापस ऐड करते बैलेंस शीट दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया, हद कर दिए यार, चार चार अल्टरनेटिव, तीन तीन अल्टरनेटिव, भाई क्या कर रहे हो। और टैक्स का यही वाला फिगर माइनस कर दिया जो टैक्स, खैर वो क्वेश्चन ना यहाँ तो नहीं डला हुआ है, वो क्वेश्चन मैं अलग से करवाता हूँ आपको, ठीक है ना। ओके सर, तो ईबीआईटी दो लाख दस हज़ार, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, तो कभी भी ईबीआईटी पे टैक्स नहीं निकलता, अर्निंग बिफोर टैक्स पे टैक्स निकलता है, लेकिन यहाँ हम वो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। खैर मैं पढ़ाने की कोशिश, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ सर, समझना तो है नहीं, रिवीजन करना है। ओके सर, तो सर ये क्या आ गया? नोपेट, ठीक, इसको बोलते हैं net operating profit. Step number one में क्या निकलेगा? नोपेट। कैसे निकलेगा? ईबीआईटी में से क्या माइनस करोगे? सीधा टैक्स। उसके बाद निकालना पड़ेगा W S C C. W S C C मतलब के ई के पी दिया हुआ है, के डी भी दिया हुआ है, के डी निकाल लेंगे, आफ्टर टैक्स कर लेंगे seven percent. W S C C निकालना आता है पाँच लाख का पंद्रह परसेंट, तीन लाख का बारह परसेंट और दो लाख का सात परसेंट, डिवाइडेड बाय दस लाख, तो डब्ल्यू एस सी सी आ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। अब भाई इसमें से किस किस का कॉस्ट माइनस करना? तीन लोगों का, बोलो कौन कौन?
डिबेंचर डेट वाले का तो माइनस करना ही पड़ेगा, साथ में प्रेफरेंस शेयर होल्डर और किसका, इक्विटी शेयर होल्डर। तो साहब 10 लाख पे हमें देना पड़ रहा है 12.5%। 10 लाख कौन है? डेट की, इक्विटी की, प्रेफरेंस की, तीनों तीनों। तो 10 लाख पे टोटल जाएगा 12.5%। तो बताओ इकोनॉमिक वैल्यू एडेड कितना जाएगा, 22,000। सिंपल। तो अगर मैं देखूं तो मैंने ना यार फॉर्मूला लिखवा रखा, EVA means surplus after providing cost of capital providers. Calculate कैसे करते हैं? पहले आपको निकालना पड़ेगा नोपेट, EBIT minus tax तो हो जाएगा net operating profit after tax. उसके बाद क्या निकालना पड़ेगा, WACC, और तीसरे नंबर पे क्या निकालना पड़ेगा, EVA। EVA कैसे निकालेंगे, नोपेट माइनस या इन्वेस्टेड कैपिटल भी लिख सकते हो इंटू WACC, या कैपिटल एम्प्लॉयड लिख दो, ठीक है। हालांकि थोड़ा सा अंतर आ जाता पर वो अंतर वाला क्वेश्चन ही नहीं है हमारे पास, अगर होता तो मैं करवा देता। ठीक है, ठीक है सर। तो एग्जाम्पल भी हो गया और आपने जो लिखा है वो भी समझा दिया। कोई क्वेश्चन हो जाए क्या? और एक एग्जाम्पल ले लेते, मजा आएगा। शेयर कैपिटल है 4 लाख, रिजर्व एंड सरप्लस है, 15% डेट है, तो टोटल भाई हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड कितने का है, 10 लाख। टैक्स दिया, आरएफ दिया, आरएम दिया, बीटा दिया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया, कैलकुलेट ईवीए। पहला क्वेश्चन, पहला क्या आप, पहला आपको क्या निकालना पड़ेगा सर, हमको निकालना है नोपेट। और नोपेट कैसे निकाला जाता है, EBIT minus tax. Sir जी EBIT तो दिया नहीं है, तो सबसे पहले साहब आपको EBIT निकालना पड़ेगा। अब सोचो EBIT कैसे निकलेगा। EBIT ऐसे निकलता है, EBIT में से क्या माइनस होता है, सबसे पहले इंटरेस्ट, और उसके बाद यहाँ क्या आता है सर, EBT आता है, राइट। उसके बाद क्या माइनस होता है, टैक्स, तो क्या आता है अर्निंग आफ्टर टैक्स या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अगर मैंने कहा कि मैंने आपको ये दिया और मुझे ये चाहिए, ये आपको गिवन है, क्या बैक कैलकुलेशन हो सकता है? यस। ये कितना परसेंट होगा, टैक्स का रेट कितना है भाई, 40, तो ये कितना परसेंट होगा, 60। ये हो गया 60% तो आ जाएगा, डिवाइड कर देंगे 60% से तो आ जाएगा EBT, उसमें इंटरेस्ट जोड़ देंगे, वही काम मैंने किया। 1,80,000 क्या है हमारा पैट, डिवाइड किया 60% से और उसमें क्या ऐड कर दिया इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना, 4,50,000 का 15% चेक कर लीजिए एक बार, यस। तो इस सर जी ये आ गया earning before interest and tax, उसमें से मैंने टैक्स माइनस किया तो क्या आ गया net operating profit after tax. पहला काम हो गया।
दूसरे में हमको क्या निकालना होता, दूसरे में हमको निकालना होता था W S C, weighted average cost of capital. तो इसके लिए मुझे सबसे पहले क्या चाहिए, के ई, के ई सी ए पी एम लगा दिया, R F plus risk premium into beta, तो ये आ गया के। के डी कैसे, interest one minus tax, after tax K D निकाल लिया नाइन परसेंट, और प्रेफरेंस शेयर तो है ही नहीं है। तो सुनना, कभी भी इक्विटी का मतलब क्या होता है, ये दोनों मिलाकर चार लाख प्लस एक लाख पचास हज़ार, तो टोटल इक्विटी कितनी की है मेरे पास, पाँच लाख पचास हज़ार। तो ये आ गया मेरा डब्ल्यू एस सी सी, और फिर नोपेट माइनस कैपिटल, ये आ गया हमारा इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। कुछ कमेंट्स में पूछा नहीं कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, तो हमें क्या करना चाहिए, तो ठीक है हमने निकाल दिया, बात खत्म हो गई। अब चलते हैं क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है मेरे ख्याल से। सारे क्वेश्चन सर कहाँ से, सारे क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस मैनुअल से हैं। With the help of following information of Jatayu Limited, compute the EV. Equity capital दिया है 160 और साहब रिजर्व एंड सरप्लस है 140, और सुनो डेट भी है, डेट, डेट कितने का साहब 400। सर उस हिसाब से कितना कैपिटल इन्वेस्ट हुआ होगा, 160 प्लस 140 प्लस 400, 700 इन्वेस्ट हुआ है। के ही दिया हुआ, thank God. सुनो भाई सुनो, फाइनेंशियल लेवरेज दे रखा, फाइनेंशियल लेवरेज और टैक्स का रेट। ना तो इस क्वेश्चन में पैट दिया है, ना तो इस क्वेश्चन में आपको ई बी I T दिया है। फॉर फाइनेंशियल लेवरेज दिया तो फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला हुआ करता था, था नहीं है, फॉर्मूला तो वही है, आपको याद तो होगा नहीं। तीन टाइप के लेवरेज हुआ करते थे, operating, financial and combine. Sir degree of financial leverage का प्लीज फॉर्मूला बोलिए, E B I T divided by E B T. Sir logic क्या है? काश लॉजिक आप सी इंटर में मुझसे पूछ लिया होता, पर कोई बात नहीं सर, अभी समझाओगे, अभी तो नहीं समझा सकता, पर मेरे लेवरेज का क्लास डला होगा शायद, उतना टाइम कहाँ है आपके पास। ठीक है ना सर, समझ जाएंगे। E B I T divided B T याद तो है इतना, इतनी भी मेमोरी ख़राब नहीं है हमारी। ठीक है सर, ई बी I T दिया है क्या? नहीं बेटे, क्या फाइनेंशियल लेवरेज दिया है? यस, 1.5। ई बी I T दिया है कि नहीं, एक्स मान लेते हैं, और ई बी टी किया जाएगा x minus E B I T में से इंटरेस्ट माइनस करते तो, अरे इंटरेस्ट तो दिया हुआ है, कितना इंटरेस्ट दिया हुआ, 400 का 10% कितना आ जाएगा, 40 लाख। तो क्या इससे ई बी I T निकल जाएगा? यस। और अगर ई बी I T निकल गया तो फिर तो बन गया काम। ई बी I T में से टैक्स माइनस करो तो क्या आएगा, नोपेट।
उसके बाद डब्ल्यू एस सी सी निकालेंगे, उसके बाद हो गया सर, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। एक बार चेक कर लेते हैं। Yes, E B I T divided इसके हिसाब से ये कैलकुलेशन आप देख लोगे, 120 लाख रुपए का आ गया ई बी I T. और ई बी I T में से क्या माइनस हो रहा है साहब? टैक्स, तो क्या आ गया? Net operating profit after tax. अब बात किसकी हो गई? सिर्फ डब्ल्यू एस सी सी की। के ई दिया है क्वेश्चन में, के डी हमने निकाल लिया। के डी कभी भी याद, याद रखना आफ्टर टैक्स ही काम होगा आपका, ठीक है सर। के डी वैसे भी निकलता है। और 300 का है इक्विटी और 400 का है डेट, तो डब्ल्यू एस सी सी आ गया 10%। तो क्या इसके बाद ई वी ए आराम से निकल जाएगा? यस, और ई वी ए निकल गया। NOPAT minus capital employed into W S C C, तो आंसर कितना जाएगा? 14 लैक्स। सिंपल, यस। ये एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस मैनुअल से उठाया था, बड़ा क्वेश्चन उठाया था, हालाँकि थोड़ा सा चेक करते इसमें क्या है। The following information is given for three companies that are identical except for their capital structure. बोले तीनों कंपनी एक जैसी है, सिर्फ कैपिटल, किसी में डेट, इक्विटी, ये सारी चीजों में अंतर होगा। बोले तीनों कंपनी में ऑरेंज है, यहाँ ग्रेप होगा या एप्पल होगा, आप मैनेज कर लोगे। ये क्वेश्चन प्रैक्टिस मैनुअल का। तीनों कंपनी में बेटे एक एक लाख रुपए लगा है, बस कैपिटल स्ट्रक्चर में चेंज है। किसी में डेट ज्यादा होगा, किसी में इक्विटी। इसमें डेट एसेट 80% डेट है, यहाँ 50% डेट है और यहाँ 20% डेट। बता सकते हो कौन सी ज़्यादा रिस्की है सर? सीए फाइनल लेवल पे हमको मालूम है ये ज़्यादा रिस्की, डेट ज़्यादा यूज किया, बिल्कुल। नंबर ऑफ शेयर्स दिया, pre tax, pre tax cost, cost of debt दिया पर प्री टैक्स तो आफ्टर टैक्स करना पड़ेगा। कॉस्ट ऑफ इक्विटी भी दिया है, ऑपरेटिंग इनकम ईबीआईटी दिया, नेट इनकम दिया। नेट इनकम मतलब सर ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया, ठीक। तो टैक्स रेट कितना percent? 35% in all cases. Compute the weighted average cost of capital for each company. Weighted average cost of capital के लिए हमें, क्योंकि कंपनी में दो चीजें हैं तो केई और केडी चाहिए। केई thank God दिया हुआ है और केडी हम निकाल लेंगे, this minus tax कर देंगे, आफ्टर टैक्स कर देंगे 35%, तो वही मैंने किया होगा। ये लो भाई, केई दिया हुआ है, केडी हमने निकाल लिया और 20% 80%, मतलब सर हुआ क्या, यहाँ 80% डेट है, 20%, तो हमने सीधा वेटेड एवरेज के हिसाब से डब्ल्यू एस सी निकाल लिया। सिंपल था और कुछ नहीं था।
उसके बाद क्या हुआ, इसके बाद क्या मांगा, उसके बाद मांगा इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। चेक करो, अब देखो बच्चों का दिमाग क्या चलता है। सर आपने एक क्वेश्चन में बताया पैट दिया है, पैट अगर दिया है तो ईबीआईटी निकाला जा सकता है। यस सर, इस क्वेश्चन में ईबीआईटी भी दिया और प्रॉफिट आफ्टर भी टैक्स, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी दिया है। जी हाँ सर। तो सर एक काम करते हैं ना, चलो ना निकाल के देखते हैं पैट से ईबीआईटी। भाई क्यों खतरा मोल ले रहे हो यार, मैं आपसे बस बोल रहा हूँ अगर ईबीआईटी दिया तो साहब आप इंस्टीट्यूट के साथ क्रॉस चेक मत करना यार, ठीक है। इंस्टीट्यूट को मैं नहीं कर रहा हूँ, आपको करना कर लेना। हो सकता है आप जब क्रॉस चेक करोगे वापस जाओगे तो ईबीआईटी पच्चीस और नहीं आया। सुनो, आपने पैट से बैक कैलकुलेशन किया, ईबीआईटी कुछ और ही आ गया, छब्बीस हज़ार आ गया साहब, ईबीआईटी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। क्या करोगे, लेना पड़ेगा ना कि अपना वाला लोगे बेटे, आप इसी को बेस मानोगे, ठीक है। ठीक है सर, जैसा आप बोलो। तो अब ईबीआईटी लिखा, तीनों का twenty five thousand EBIT तीनों इक्विवेलेंट है, यस twenty five thousand, twenty five thousand, twenty five. उसमें से हमने माइनस क्या कर दिया, टैक्स, तो क्या आ गया net operating profit after tax. उसके बाद ये capital employed into W C C, तो ईवीए आ गया, सिंपल सिंपल है और कुछ था ही नहीं। Point number three, based on the EVA which company would considered for best, जिसका ईवीए ज़्यादा है वो कंपनी हमारे लिए सबसे अच्छी होगी। ऑरेंज इधर है ये वाली company will be considered for best investment due to highest EVA, highest EVA. उसके बाद लास्ट वाला पॉइंट क्या बोला, calculate the esti-, the estimated market capitalisation for each. Market cap कैसे निकलता है? मार्केट कैप सर ऐसे निकलता, MPS into number of shares. और एमपीएस कैसे निकलता है सर? वो ऐसे निकलता है, EPS into price earning ratio. और सर ईपीएस कैसे निकलता है बेटे? ये ऐसे निकलता है, net income divided by number of shares. सवाल ये है कि नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड हो रहा, नंबर ऑफ शेयर्स से मल्टीप्लाई हो रहा, तो और आप सीधा काम क्या कर सकते हो? फिर सीधा काम ऐसे कर सकते हैं कि मार्केट कैप ऐसे निकाल सकते हैं, profit after tax into price earning ratio. Check करो क्या प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, यस कितना दिया है? If the industry price earning ratio 11, ओहो यहाँ तो सबसे पहले प्राइस ऑफ शेयर भी पूछा है साहब, तो सबसे पहले net income divided by number of shares करना पड़ेगा और आपको क्या निकालना पड़ेगा, ईपीएस, और फिर प्राइस अर्निंग रेशियो मल्टीप्लाई करके एमपीएस निकालना ही पड़ेगा। सर अगर सिर्फ मार्केट कैप पूछता तो मैंने गलती से पॉइंट नंबर फाइव पढ़ लिया था, अगर सिर्फ मार्केट कैप पूछता ना साहब तो इससे मैं इलेवन का मल्टीप्लाई कर देता, मार्केट कैप निकल जाता, ये तो आपको पता होगा। चलो भाई तो स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले this divided by number of shares, number of shares कितने हैं 6100, ये करना किया होगा हमने, चेक करवा दो। ये है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तीनों ही कंपनी का, डिवाइड किया नंबर ऑफ शेयर्स से तो ये आ गया हमारा ईपीएस, उसको मल्टीप्लाई किया प्राइस अर्निंग रेशियो से तो ये आ गया हमारा मार्केट प्राइस। तो यही पूछा था उस पॉइंट में, पॉइंट नंबर फोर में, पॉइंट नंबर फोर। और फिर बोला मार्केट कैप, तो जब यार हमको एमपीएस मिल ही गया है साहब तो नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर दीजिए और मार्केट कैप आ जाएगा। ये आ गया मार्केट कैप। अच्छा क्वेश्चन था, सारी चीज़ें मांगा था इसलिए ये क्वेश्चन अच्छा था। तो ये था हमारा इकोनॉमिक वैल्यू एडेड वाला पार्ट। एक क्वेश्चन जो कि प्रोविजंस वगैरह है उसमें मुझे ऐसा लगता है वो क्वेश्चन मुझे सेपरेट क्वेश्चन वो क्वेश्चन करवाना चाहिए, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने बड़ी सारी गलतियां की है। पर यार उस क्वेश्चन को करवाने का कोई मतलब नहीं निकलता। मतलब क्यों नहीं निकलता, सुनो ध्यान से। अगर मैं बोलूँ कि ऐसा है कि यार ऐसे करना नहीं चाहिए इंस्टीट्यूट को, मैं बता रहा हूँ कि कैसे करना चाहिए, पर आप लोग मेरी बात क्यों मानोगे, क्योंकि नंबर तो आपको इंस्टीट्यूट ही देने वाला है, इसलिए मुझे उस क्वेश्चन को छूने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं यहाँ आपको समझा भी दूँ, बुराइयाँ भी कर दूं आईसीएआई की कि नहीं इन्होंने गलत किया है, इनको ऐसे करना चाहिए, उन्होंने चार चार अल्टरनेटिव दे रखा है, पर उन सब चीज़ों का कोई औचित्य नहीं है। जो साउथ इंडियन वाले हैं वो औचित्य छोड़ दो। तो मैं आपसे बोल रहा हूँ कि बस आपको ना आईसीएआई ही फॉलो करना पड़ेगा। तो साहब मतलब ही नहीं बनता कि मैं क्या क्वेश्चन यहाँ समझाऊँ, कोई मतलब नहीं। ठीक है सर, फिर तो आगे चलते हैं। यस, तो सर ईवीए ख़त्म, अब हम लोग आगे चल रहे हैं और आगे हमारा मेन मुद्दे की बात FREE CASH FLOW वगैरह समझना पड़ेगा। अब सुनो, ये है क्या FREE CASH FLOW for the firm, FREE CASH FLOW for equity. आप लोग पी जीरो निकालते हो, यस, कैसे निकालते हो? D one divided by K minus G, right? हाँ सर। इट मीन्स शेयर की कीमत किस पे डिपेंड करती है? डी वन पर, डी वन पर मतलब डिविडेंड पे। शेयर होल्डर तो चाहते ही है साहब कंपनी आप कुछ भी कमाई हमको डिविडेंड दे दीजिए बस, जितना डिविडेंड मिलेगा उसको हम डिस्काउंटिंग करेंगे, उससे शेयर की वैल्यू निकालेंगे, उसके हिसाब से कंपनी की वैल्यू निकल जाती है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, जब मर्जर एंड एक्विजिशन है, ये बहुत सारी ऐसी कंपनी, मेरी बात समझना, दो चीज़ें, दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। पहली चीज़ ये इंपॉर्टेंट है साहब, कि सर बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो डिविडेंड देने में ज़्यादा विश्वास नहीं रखती और बड़े सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं वो डिविडेंड पर ज़्यादा फोकस नहीं करते। वो बोलते भाई कैपिटल ग्रोथ हो बात खत्म, डिविडेंड ना भी दो तो खत्म, चल जाएगा। अगर डिविडेंड ही नहीं मिलेगा तो फिर क्या शेयर की कंपनी के जो शेयर की प्राइस है, वैल्यू है, क्या वो जीरो रहेगी? नहीं। It means आप पूरी तरह से फोकस डिविडेंड पर क्यों करते हो? प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। और आपको कहीं ना कहीं कंपनी की ग्रोथ वगैरह ये सारी चीज़ें देखनी ही पड़ेगी। It means ऐसी कंपनी जो डिविडेंड नहीं भी देती है पर वो ग्रो कर रही है, तो सर उसकी अर्निंग देखो ना यार कि वो कितना कमा रही है, वो डिविडेंड कितना दे रही है वो इरेलीवेंट, जितना कमाएगी उसके वेल्थ उतना बढ़ेगी कंपनी की। सबसे पहली बात अर्निंग पर आपको फोकस करना है यहाँ मेन। दूसरा, ये जो चीज़ें होती हैं ये स्पेशली कहाँ काम आती है sir? Specially merger and acquisition में, क्योंकि एक कंपनी अगर दूसरी कंपनी को एक्वायर कर रही है, एक कंपनी दूसरी कंपनी को एक्वायर कर रही है तो वो डिविडेंड नहीं देखती, वो बोलती भाई हमको तो कंपनी ही खरीदना है ना, तो हम उसकी अर्निंग देखें, वो कितना बांट रही वो हमारे लिए इरेलीवेंट, तो वहाँ अर्निंग वाली बात आ जाती है। तो हम यहाँ बात क्या करेंगे, बस हम यहाँ पी जीरो में डिविडेंड की जगह फोकस किसको करेंगे, अर्निंग को फोकस करेंगे, बस खत्म, और कुछ नहीं है। देखते क्या लिखा है, देखो free cash flow approach should be used for valuation when the firm does not have track record of dividend, dividend ही नहीं देती। और दूसरा हमें वैल्यूएशन निकालना किसके हिसाब से, मर्जर एंड एक्विजिशन के हिसाब से। अब सवाल ये है, ये FREE CASH FLOW क्या चीज़ है एक्चुअल में? अर्निंग तो बात समझ में आती है सर, ये FREE CASH FLOW कहाँ से आ गया? बेटे सुनो मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। मान लो किसी कंपनी का हमें वैल्यूएशन करना, वैल्यूएशन कि यार वो कितना कमा रहे एक्चुअल में, सेल्स ठीक है सर, साल भर का जो सेल्स होगा उसमें से माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट, उसमें से माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट, और क्या माइनस करेंगे डेप्रिसिएशन, तो EBIT आ जाएगा। डेप्रिसिएशन हमें मजबूर, डेप्रिसिएशन क्या कैश एक्सपेंडिचर है? नहीं, पर तो भी हम मजबूरी में माइनस करते हैं। क्यों माइनस करते हैं? क्योंकि हमें टैक्स का सही रेट पता लग जाए, टैक्स का सही अमाउंट पता लग जाए, और टैक्स का अमाउंट पता लगेगा, और टैक्स का अमाउंट पता लगाने के लिए मुझे मजबूरी में डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ता है। वापस फिर मैं क्या ऐड कर देता हूँ, डेप्रिसिएशन ऐड कर देता हूँ। अगर मैं कह-, कहता हूँ यहाँ तक की कहानी है EBIT, इंटरेस्ट वैसे भी माइनस नहीं किया जाता, फिर से वो इंटरेस्ट माइनस नहीं करते <clears throat> क्योंकि वो हम जब डब्ल्यू एस सी सी से डिस्काउंटिंग करते तो ऑलरेडी उसमें इंटरेस्ट कवर हो जाता है। तो ई बी I T में से क्या माइनस कर दिया, तो ये क्या आ गया, नोपेट। अब सुनना ध्यान से, नोपेट आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर। पर क्या डेप्रिसिएशन माइनस हुआ है? यस, पर डेप्रिसिएशन मजबूरी में माइनस किया था तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एट प्लस क्या हो जाएगा, डेप्रिसिएशन। तो मालूम यहाँ जो आता था किसी जमाने में हम उसको कैश फ्लो आफ्टर टैक्स बोलते थे, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। और फिर कैपिटल बजटिंग याद कीजिए, और इसी को आप क्या करते थे, डिस्काउंटिंग करते थे। <clears throat> अब सुनना, और उसमें सुना, उसमें जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट, कैपिटल बजटिंग याद है ना थोड़ा बहुत, और फिर जो आता था पी वी सी आई उसमें से माइनस करते थे जितना आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, कैपिटल एक्सपेंडिचर, और जो नेट आता था हम एन पी वी बोलते थे, यही होता था। अब बेटे ऐसी कंपनी जिसमें जनरली क्या होता है, जनरली बिल्कुल सोच समझ के बोलना, बड़ी-बड़ी कंपनियों में छोटा मोटा बिजनेस है तो आज ही कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है, एक बार आज ही दुकान खोलिए सर, आज ही प्रोजेक्ट में पैसा लगाइए, सिर्फ आज ही लगेगा, उसके बाद ज़िंदगी में हम आने वाले पाँच दस साल में कभी भी हम, अ, कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं करते, ऐसा एजम्पशन करके हम कैपिटल बजटिंग कर लिया करते थे। यहाँ से आप कैसी बात कर रहे हो, जो बड़ी-बड़ी कंपनी होती है उनमें तो हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर होना है। हाँ सर, उसमें हर साल वर्किंग कैपिटल भी लगना है। यस, तो अब इसके अलावा मैं कहता हूँ भाई, इसके अलावा कैपिटल एक्सपेंडिचर हर साल होना तो उसको अलग से लिखूँगा, जबकि हर साल होना तो यहीं से माइनस करो ना यार, वर्किंग कैपिटल भी हर साल लगना तो यहीं से माइनस करो, जबकि कैपिटल बजटिंग में ऐसा नहीं था। कैपिटल बजटिंग में इसके अलावा भी फिर आपको बाद में माइनस करना पड़ता था, ये पूरी तरह से फ्री नहीं था। इसके बाद आप प्रेजेंट वैल्यू निकालते थे और फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर क्योंकि इनिशियल पीरियड में लगता था इसलिए माइनस का, सॉरी मैं समझाने लगता हूँ, मुझे रिवीजन करवाना मैं भूल जाता हूँ। ठीक है सर, वापस आइए आप अपने। हाँ साहब, तो सीधी सी बात है, ये सी एफ ए टी आया था, हम्म, इसको फ्री करना था कि सब कुछ माइनस करो, तो इसमें से क्या माइनस किया जाता था, इसमें से सर माइनस करेंगे हम कैपिटल एक्सपेंडिचर और माइनस क्या करेंगे working, change in working capital, पहले जितना था उससे ज़्यादा लगेगा तो वो माइनस कर देंगे, जैसे चेंज इन वर्किंग कैपिटल। तो हमने कहा ऐसा करते हैं ना, कैपिटल एक्सपेंडिचर तो माइनस करना और डेप्रिसिएशन क्या करना है प्लस, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर जनरली ज़्यादा होता है, डेप्रिसिएशन कम होता है। तो हम कहते हैं मान लो ये है 500 और डेप्रिसिएशन है 100, तो सीधा 400 माइनस कर देते, डेप्रिसिएशन ऐड करने की जरूरत नहीं, कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन, वही किया मैंने।
और क्या किया है साथ में चेंज इन वर्किंग कैपिटल, तो ये आ गया free cash flow for the firm, free cash flow for the firm, ठीक। बस ये क्या चीज़ है ये मैं समझाने की कोशिश किया है। अगर समझ में नहीं भी आए तो फिर तो आपको रेगुलर लेक्चर देखना पड़ेगा साहब, क्योंकि मैंने बहुत बहुत डिटेल में समझा रखा है। और या फिर free cash flow for the firm आप इसमें से क्या कर सकते हो, नोपेट ये आया था, माइनस कर दीजिए नेट इन्वेस्टमेंट। और नेट इन्वेस्टमेंट कैसे आता है, वैसे ही आएगा, capital expenditure plus change in working capital minus depreciation, मतलब दो खर्चे आपके, कौन कौन से दो खर्चे, कैपिटल एक्सपेंडिचर और change in working capital. Working capital में जितना बढ़ रहा है और उसमें से माइनस क्या कर दीजिए, डेप्रिसिएशन, उतना बचेगा आपका, तो ये आ गया नेट इन्वेस्टमेंट। आप ऐसे भी बोल सकते हो, ठीक है। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आ रही है। अल्टीमेटली हम क्या करने वाले हैं, अल्टीमेटली हम वैल्यू निकालने, जैसे हमने कैपिटल बजटिंग में किया था ना, वैल्यू निकालते थे वैसे ही, बस यहाँ जो कैपिटल एक्सपेंडिचर वो इनिशियल इन्वेस्टमेंट नहीं है, वो हर साल का इन्वेस्टमेंट है, तो हम यहीं से माइनस कर देते हैं। सर तो आप शुरू से ही माइनस करते हुए चलो तो बेवकूफ़ी वाली बात है। टैक्स कहाँ, कैपिटल एक्सपेंडिचर, खैर वो आप समझ जाओगे, ठीक है। FREE CASH FLOW दो टाइप के हो सकते हैं। एक होता था free cash flow for the firm, firm के लिए, FIRM के लिए मतलब, अ, इक्विटी के लिए, और किसके लिए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए, और किसके लिए, डेट के लिए, ठीक है। और free cash flow for equity, only equity के लिए, मतलब इसको क्या बोलते थे, इसको एफ सी एफ एफ, इसको क्या बोलते, एफ सी एफ ई, ये नाम दे देते। मतलब इसमें डेट की वैल्यू माइनस नहीं, it means यहाँ जो आप डिस्काउंटिंग करोगे ये ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल से डिस्काउंटिंग करोगे। इसका मतलब free cash flow for the firm निकाल रहा है, FIRM का मतलब इक्विटी वाले के लिए और डेट वाले दोनों के लिए निकाल रहे हैं, ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल से डिवाइड करो, डिस्काउंटिंग करोगे तो क्या निकल के आएगा, वैल्यू ऑफ FIRM। और वैल्यू ऑफ FIRM के अलावा आपसे पूछेगा कि बताइए वैल्यू ऑफ डेट कितना, तो फिर आपको क्या करना, माइनस करना पड़ेगा, market value of debt minus करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा वैल्यू ऑफ इक्विटी। और वैल्यू ऑफ इक्विटी ऐसे भी निकाल सकते हैं कि जो free cash flow for equity आया, free cash flow for equity मतलब इंटरेस्ट माइनस करने के बाद उसमें को डिस्काउंटिंग किससे करोगे, के से, तो क्या आ जाएगा वैल्यू ऑफ इक्विटी। कुछ है नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, क्वेश्चन के साथ मैं समझा दूँगा आपको, ठीक है जी। ठीक है सर, बात समझ में आती है। अब इस पे ना जब तक एक तो एग्जाम्पल नहीं होगे ना तब तक बात समझ में नहीं आएगी। ये लो, ये एग्जाम्पल है।
इसमें क्या है, आपको सेल्स दिया हुआ है, ठीक है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन अलग से, टैक्स है, कैपिटल एक्सपेंडिचर और increase in working capital. Working capital पे फोकस करना। कैपिटल एक्सपेंडिचर इस साल का पूरा पचहत्तर हजार, पर वर्किंग कैपिटल बढ़ा है, मतलब ये भी सर इसी साल का है क्योंकि इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। यार अगले एग्जांपल में बात समझ में आएगी। करना क्या, sales minus operating expenses minus depreciation, मजबूरी है माइनस करना पड़ेगा। ईबीआईटी आया, टैक्स माइनस किया तो नौ पेट आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब माइनस क्या करोगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर इतना खर्चा लगना है पचहत्तर हजार, पर इतना हमें वापस प्लस करना है इस खर्चे में, इतना बच रहा है, तो सीधा कर लिया capital expenditure minus depreciation, change in working capital, तो ये क्या आ गया, free cash flow for the firm. Simple. Sir अगला एग्जांपल देखते हैं, अगर next example, sales, operating expenses, tax, depreciation, capital expenditure, change in working capital है नहीं। इसका मतलब sir sales, operating expenses, EBIT, tax minus हो जाएगा चार लाख, सात लाख का चालीस परसेंट, दो लाख अस्सी हजार, नौ पेट आया। सर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन, बेटे कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन आपस में दोनों ऑफसेट हो गए, मतलब जितना डेप्रिसिएशन है उतना ही कैपिटल एक्सपेंडिचर है, तो अल्टीमेटली जीरो ही तो आएगा। तो इसलिए यहाँ सीधा क्या आ गया, नौपेट ही क्या आ गया, free cash flow for. Generally क्या होता है, ग्रोथ तक हम कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं और ग्रोथ के बाद भाई जितना अमाउंट का डेप्रिसिएशन होता है हम उतना ही मान के चलते उतना ही इन्वेस्टमेंट करते होगे, तो वो दोनों आपस में ना कैंसिल हो जाते, सेट ऑफ हो जाते, इसलिए यहाँ कुछ माइनस नहीं होता। ये जब कब होता है, जब ग्रोथ नॉर्मल हो जाती है, मैं तब की बात करूँगा। खैर अभी आपको वो चीज़ें पता नहीं याद है कि समझ में आएगी कि नहीं आएगी, आगे चल रहा है। ये अच्छा एग्जाम्पल है, सुनते ध्यान से। सेल्स दिया है साहब 800 लाख रुपए, ठीक है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है 350 लाख, डेप्रिसिएशन है 80 लाख, कैपिटल एक्सपेंडिचर है एंड वर्किंग कैपिटल है, ठीक। ये करंट ईयर की सिचुएशन है, टैक्स है 30%। All component of free cash flow are expected to grow 6% per annum forever, ठीक है, आज से अगले साल 6% per annum forever. Market value of debt अभी कितना है, 1500 lakh, overall cost of capital है 10%, वैल्यू ऑफ FIRM निकालना, वैल्यू ऑफ इक्विटी निकालना। अच्छा, सारी चीजें कितने परसेंट से बढ़ेगी, 6% से तो बढ़ाते हैं। 800 लाख को 6% से बढ़ाया, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को 6% से बढ़ाया, डेप्रिसिएशन को भी 6% से बढ़ाया, लगेगा भाई कैपिटल एक्सपेंडिचर, तो ईबीआईटी आ गया। सर एक काम नहीं कर सकते थे क्या, बोलो बेटे। सर हम क्या करते हैं, और फिर नोपेट, वन माइनस टैक्स किया तो नोपेट आया। सर पहले नोपेट निकाल लेते और उसी को हम छः परसेंट से बढ़ा देते तो बात हो जाती। हाँ वैसे भी कर सकते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा सर ठीक है। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर है 180 लाख, पिछले साल पूरा खर्च हुआ है 180 लाख, तो इस साल 180 लाख से ज्यादा खर्च होगा। कितना परसेंट ज्यादा? छह परसेंट, तो 180 प्लस सिक्स परसेंट, ठीक। और डेप्रिसिएशन कितना है? तो ये आ गया कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन, तो ये आ गया 106 लाख। जो फोकस करना बैठे वो करना वर्किंग कैपिटल पे। जब ऐसा होता ना तो हमको ऐसा लगता पिछले साल वर्किंग कैपिटल कितना लगा था 150 लाख, तो अब कितना लगे 150 प्लस छः परसेंट, तो 159 होना चाहिए सर, आपने तो 9 ही लिखा है। बट ये वर्किंग कैपिटल में ऐसा नहीं होता। पिछले साल मेंटेन करना था 150 लाख, पिछले साल लगा नहीं था 150 लाख, मेंटेन करना था, इस बार 6% ज़्यादा मेंटेन करना पड़ेगा। तो वो जो चेंज इन वर्किंग कैपिटल है कितना, 9 लाख, वही तो माइनस होगा। बात समझ, ये कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या पिछले साल पूरा 180 लाख खर्च हुआ था? हाँ। इस साल पिछले साल से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वर्किंग कैपिटल तो मेंटेन होता। हमारा ये मानना है कि जो 150 लाख लगा था पिछले साल वर्किंग कैपिटल, नो डाउट इस साल 159 लगेगा, लेकिन जो 150 लाख लगा था पिछले साल वो रिलीज हो जाता है ईयर के एंड में, गए 150, वो आ जाता है 150 लाख, और अगले साल 150 वो और 9 पूरा लगता है। मतलब इसका हम इन्फ्लो में ना फिर बेसिक में जा रहा हूँ, बेसिक तो आपको आता है, तो मैं आपसे बस इतना बोलूँगा साहब, चेंज देखना, सिर्फ वर्किंग कैपिटल में चेंज देखना कि कितना एक्स्ट्रा लग रहा है, कितना एडिशनल लग रहा है, और 9 लाख आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या आ गया FREE CASH FLOW, और कब का आया, एक साल बाद का आया, एक साल बाद का ही चाहिए था। अब वैल्यू ऑफ FIRM निकालना साहब, तो वैल्यू FIRM के लिए हमें चाहिए केओ, और केओ कितना, वैल्यू ऑफ FIRM निकालना तो याद रखना केओ ही लेना, ओके। तो 159.54 केओ दिया है दस परसेंट, जीरो सिक्स, तो वैल्यू ऑफ FIRM आ गया। वैल्यू ऑफ इक्विटी कैसे आएगा बेटे, वैल्यू ऑफ डेट माइनस कर दोगे तो क्या आ जाएगा, वैल्यू ऑफ इक्विटी आ जाएगा, ठीक, ओके सर। आगे चले, यस, मैंने यही समझा है इसमें कि भाई कैपिटल एक्सपेंडिचर अगर ऑफसेट कर देता है डेप्रिसिएशन को और कोई ग्रोथ नहीं, वर्किंग कैपिटल में भी कोई चेंज नहीं है, तो हम ये मानते हैं कि अब जो है ये परपेचुअल ऐसा चलेगा, क्वेश्चन बताएगा तो परपेचुअल है तो सीधा केओ से, पर अगर ग्रोथ है तो फिर आपको केओ माइनस जी करना पड़ेगा। खैर कांस्टेंट ग्रोथ है, नो ग्रोथ FIRM है, अलग-अलग हो सकता है।
ये हाँ, ये क्वेश्चन उठाया है, ये क्वेश्चन देखना पड़ेगा कि इस क्वेश्चन में क्या खास बात है। लिखा following information is given in respect of W X Y limited which expect to grow 20% for next 3 years. अगले 3 साल तक 20% का ग्रोथ है, 20%, 20%, 20%। आफ्टर विच द ग्रोथ, इसके बाद कितना हो जाएगा, उसके बाद 8% कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। रेवेन्यू दिया सात हज़ार पाँच सौ, सी ओ जी दिया, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस दिया। तो अगर मैं सात हज़ार पाँच सौ माइनस तीन हज़ार माइनस बाईस पचास, तो ई बी आई टी आ गया सीधा बाईस पचास। कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन दिए इंक्लूडेड इन सी ओ जी। बोले डेप्रिसिएशन इसमें जुड़ा हुआ तो डेप्रिसिएशन अलग से माइनस नहीं करना, वो ऑलरेडी माइनस हो जाएगा, फिर वापस उसको प्लस करना, तो आप नेट प्लस 750 माइनस 600 कर देना, ठीक है। लिखा है during high growth period revenue and EBIT will grow at 20% per annum, ठीक है, 20% से बढ़ेगा बोल रहा है। एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर कितने परसेंट से बढ़ेगा, 15। Capital expenditure net of depreciation, मतलब इसको हम नेट कर देंगे, 150 कर देंगे। फ्रॉम ईयर 4 ऑनवर्ड, 4 साल बाद से नॉर्मल ग्रोथ पीरियड में रेवेन्यू एंड ईबीआईटी 8% से बढ़ेगा। Incremental capital expenditure will be offset by depreciation, यही बात लिखा। आगे जो है कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन बराबर हो जाएगा, ठीक है, 4 साल बाद, 3 साल बाद। During both high growth and normal growth net working capital requirement 25% of the revenue. Weighted average cost of capital निकालना है, ठीक है। कॉर्पोरेट इनकम टैक्स 30% है। Estimate the value of firm निकालना, value of firm using free cash flow to firm and W S C C methodology, ठीक है। डब्ल्यू वेट के ओ दे रखा 15% के हिसाब से, ये वेट दे रखा। तो स्टार्ट कहाँ से करें, सेल्स की E B I T, E B I T से स्टार्ट करते। ई बी I T हमारा निकला 2250, कितने परसेंट से बढ़ाना, 20% से बढ़ाना शुरू के 3 साल। ये लो 2250 यहाँ निकला और 150 अपना कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो सबसे पहले कितने परसेंट से बढ़ाना, 20% से। 2250 प्लस 20% ठीक है, प्लस 20% ये भी ठीक है, प्लस 20% ये भी ठीक है, उसके बाद सब प्लस 8% ठीक। टैक्स माइनस कर देंगे तो क्या जाएगा, नॉपेट। सर सीधा नॉपेट भी बढ़ा सकते थे, बढ़ा सकते थे, सब कुछ नहीं। कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन कितना था पिछले साल, 150, बीस परसेंट है ना, चेक कर लूँ भाई, बीस परसेंट बोल रहा है। Capital expenditure net of depreciation पंद्रह परसेंट से ग्रो ना, पंद्रह परसेंट याद रखना। ओके सर, तो एक सौ पचास प्लस पंद्रह परसेंट ठीक, प्लस पंद्रह परसेंट ये भी ठीक, प्लस पंद्रह परसेंट ये भी ठीक सर। और यहाँ कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन बराबर हो जाएगा फोर्थ ईयर में। चेंज इन वर्क, बस इसी इसी में गलती हो सकती है। वर्किंग कैपिटल के लिए क्या बोला है? बोला है वर्किंग कैपिटल आपको मेंटेन करना पड़ेगा कितना, पच्चीस परसेंट ऑफ रेवेन्यू। रेवेन्यू का मतलब सेल्स, ये दे दिया रेवेन्यू। सर तो रेवेन्यू तो हर साल बढ़ा है, तो वर्किंग कैपिटल भी तो बढ़ा होगा, तो एक बार यहाँ वर्किंग आपको देखना पड़ेगा। रेवेन्यू कितना, सात हज़ार पाँच सौ अभी, तो वर्किंग कैपिटल कितना होगा, सात हज़ार पाँच सौ का कितना परसेंट मेंटेन करना है वर्किंग कैपिटल, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, अठारह सौ पचहत्तर। तो रेवेन्यू बढ़ा, तो रेवेन्यू जैसे सात हज़ार पाँच सौ प्लस बीस परसेंट बढ़ा, तो वर्किंग कैपिटल अब इसका देखना पड़ेगा कितना परसेंट, पच्चीस परसेंट। ये आ गया। सर हम ऐसा कर सकते थे ना, सीधा वर्किंग कैपिटल निकाल इसी को बढ़ाते, एक बार चेक कर लेते हैं। अठारह सौ पचहत्तर प्लस ट्वेंटी परसेंट, बाईस पचास प्लस ट्वेंटी परसेंट, सत्ताईस सौ प्लस ट्वेंटी परसेंट, बत्तीस चालीस प्लस एट परसेंट। हाँ ना सर, ये टाइम रेवेन्यू क्यों लिखे, सीधा वर्किंग कैपिटल लिखकर भी तो काम चला सकते थे। हाँ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं कि कर नहीं सकते हो, पर कभी धोखा हो सकता है, इसलिए आप रेवेन्यू के हिसाब से करो। हमें इंपॉर्टेंट है वर्किंग कैपिटल कितना मेंटेन करना, ये इंपॉर्टेंट नहीं कितना एक्स्ट्रा लग रहा है। तो साहब पिछले साल तक तो अठारह सौ पचहत्तर था, अब लग रहा बाईस, तो एक्स्ट्रा कितना लग रहा है तीन सौ पचहत्तर, इधर एक्स्ट्रा कितना लग रहा है चार सौ पचास, इधर एक्स्ट्रा कितना लग रहा है पाँच सौ चालीस, और इधर एक्स्ट्रा कितना लग रहा है टू फिफ्टी नाइन। बस आपको ये लिखना पड़ेगा। तो ये आ गया FIRM के लिए FREE CASH FLOW। इसके हेल्प से 2680, इसके हेल्प से के ओ है पंद्रह परसेंट और जीरो पॉइंट जीरो एट, तो ये टर्मिनल वैल्यू, इसको आप free value of firm third year का भी बोल सकते हैं। मैं यहाँ की वैल्यू निकालूंगा, इसे मैं टर्मिनल वैल्यू भी बोल सकता हूँ। तो ये आ गया। तो फर्स्ट ईयर में ये, सेकेंड ईयर में ये, एबनॉर्मल ग्रोथ पीरियड में और नॉर्मल ग्रोथ पीरियड में वैल्यू आ गई। इसको हमको क्या करना पड़ेगा, डिस्काउंट पंद्रह परसेंट से किया है क्या बताओ यार, अधूरा क्वेश्चन। इसके बाद संभाल लोगे क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ मुझे करवाना पड़ेगा। मतलब मैं आपसे बोल रहा हूँ one three four two point five zero, one six one nine point six two five, one nine five three point four seven, और three eight two eighty seven point five seven, first year, second year, third year, third year. इसको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ये है फैक्टर, उसके point eight six nine six, seven five six one और सिक्स फाइव सेवन। जब यहाँ आप प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दोगे, ये था यहाँ, यहाँ रखना, यहाँ गलती हो, यहाँ थर्ड ईयर का फैक्टर, और जो वैल्यू आई उसी का नाम हो जाएगा वैल्यू ऑफ FIRM। यहाँ क्वेश्चन मेरा स्लाइड में आ नहीं पाया है, इसके बाद वाला तो आप मैनेज कर लोगे, मुझे पूरी उम्मीद है। ठीक है सर, हम मैनेज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, बस और कुछ नहीं है। अगर मैं कहूँ पूरा कैपिटल बजटिंग टाइप का तो हाँ बिल्कुल आप ऐसा बोल सकते हैं। ठीक है सर, सिंपल। ये वाला एक क्वेश्चन है, ये पूरी तरह से वैल्यू ऑफ FIRM पे नहीं है, पर कुछ अच्छा क्वेश्चन है। अब सुनना क्या था ये क्वेश्चन, अच्छे से देखना। Eagle Limited reported a profit 77 lakhs after 30% tax for the financial year 11-12, मतलब 77 लाख का प्रॉफिट हुआ था 30% टैक्स काटने के बाद। पर एनालिसिस से ये पता लगा कि इनकम में, इस इनकम में जुड़ा हुआ है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम 8 लाख का और माइनस हुआ है 10 लाख रुपए का लॉस, वो भी extra ordinary loss. Existing operation except for the extraordinary item are expected to continue in future. In addition, result of the launch of a new product से हमें एक्सपेक्टेड ये लग रहा है। Calculate the value of business given. बेटे मेरी बात समझने की कोशिश करो, हम जो भी वैल्यू निकालते हैं, हम प्रॉफिट जो निकालते हैं वो प्रॉफिट कब का होता है, पास्ट का कि फ्यूचर का? फ्यूचर का। अर्निंग कब की होती है? फ्यूचर की। हम ये मानते हैं कि फ्यूचर में जो कमाएगी उसको हम डिस्काउंटिंग करेंगे तो वैल्यू आएगा, और पर फ्यूचर की कमाई पता कैसे लगेगी? हम ये कहते हैं जो पास्ट में हुआ है वही फ्यूचर में भी होगा। यही बात है ना, जो पास्ट में हुआ है लगभग वही फ्यूचर में होगा, जो पास्ट का प्रॉफिट है वही फ्यूचर का भी प्रॉफिट होगा, एवरेज ले लेते हैं, बस यही बात है। पर अगर मेरा पास्ट का प्रॉफिट में कोई एबनॉर्मल आइटम है, कहीं आग लगी हुई है, उसकी वजह से लॉस हुआ है, तो क्या आगे भी आग लगेगी? बेकार का एजम्पशन है। It means मेरी एजम्पशन को मुझे ठीक करना पड़ेगा। अगर मेरा बहुत एक लॉटरी लगी है, किसी साल मेरी लॉटरी लगी है, वो लॉटरी की इनकम जुड़ी हुई है इसमें, तो फिर मैं कैसे एज्यूम करूं कि पास्ट में लॉटरी लगी है तो आगे भी लगेगी, तो उसको तो एडजस्ट करना पड़ेगा। यस, वही काम मुझे करना पड़ेगा। तो ये एग्जिस्टिंग बिजनेस है, उसकी इनकम है, और ये एक नया प्रोडक्ट है, उस, उन दोनों को जोड़ लेंगे और जोड़ने के बाद फिर हम क्या निकालेंगे, वैल्यू ऑफ बिजनेस।
पर ये 77 लाख आफ्टर टैक्स है तो उसको क्या करना पड़ेगा पहले बिफोर टैक्स, वही मैंने यहाँ काम करवाया हुआ। 77 है, 70% तो 110 लाख। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम है तो माइनस करना पड़ेगा, ठीक। और लॉस को क्या करना पड़ेगा, प्लस, क्योंकि पहले समझ गए हो यार। तो ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और न्यू प्रोडक्ट से कमाई कितने की हो रही साहब, वो भी चेक कर लेते हैं। 70 लाख में से ये सब खर्च माइनस करेंगे तो खर्च माइनस करने के बाद 28 लाख का फायदा हो रहा है न्यू प्रोडक्ट से। तो 112 लाख की 28 लाख की है, तो टोटल प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना आ गया 140। अब सही है, उसमें से टैक्स माइनस करेंगे तो ये आ गया प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात नहीं है, वर्किंग कैपिटल की बात नहीं है, तो सीधा सीधा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को कैपिटलाइजेशन कर देते हैं। ये मान के कर रहा हूं कि जितना कैपिटल एक्सपेंडिचर है आगे उतना ही डेप्रिसिएशन लगा होगा, तो ग्रोथ वगैरह है नहीं है, तो सीधा ला लिया मैंने 700 lakh. This is value of firm, ठीक। ओके सर, आगे क्या मांगा है, determine the market price per equity share, market price per equity share with Eagle Limited share. Capital उसमें एक लाख थर्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर है, 100 का एक है। ईपीएस निकालना पड़ेगा क्योंकि प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, तो ईपीएस निकालते समय प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस कर देंगे, उसके बाद जो आएगा earnings divided by number of equity shares करेंगे, उसके बाद आएगा ईपीएस और इनटू प्राइस अर्निंग रेशियो करेंगे तो आंसर आ जाएगा। Profit after tax minus preference dividend किया तो अर्निंग आ गया, नंबर ऑफ शेयर किया तो ईपीएस आ गया, और ईपीएस को प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। ठीक, ये क्वेश्चन आया हुआ था एग्जाम में किसी जमाने में, जमाने में था आप ही के न्यू सिलेबस में। ओके सर, सर आगे और चलते हैं। ये एक लिखा वैल्यूएशन, बेटे होता क्या है, हम जब निकालते हैं overall cost of capital, overall cost of capital, तो बेस क्या होना चाहिए, बुक वैल्यू की मार्केट वैल्यू। कोई शक ही नहीं कि मार्केट वैल्यू ही सबसे अच्छा तरीका होता है, एक्यूरेसी होती है weighted average cost of capital निकालने में। ये कहाँ आपको सिखाया गया था सीए इंटर में कि दो अप्रोच होता है, बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू, और वहाँ ये बताया गया था कि मार्केट वैल्यू से overall cost of capital accurate आता है, वो ज़्यादा सही तरीका है। तो अब इसमें क्या हुआ जरा देख लेते हैं। अब valuation done of an established company by a well known analyst with estimated value, value बोले निकाल लिया 500 लाख रुपए, based on the expected free cash flow for next year 20 lakhs, free cash flow भी दिया 20 lakhs and growth rate कितना दिया 5%। While going through the valuation procedure you found that analyst ने मैट किया मिस्टेक, बोले गलती हो गई साहब, और उन्होंने बुक वैल्यू वेट यूज कर लिया डेट और इक्विटी का।
साहब बुक वैल्यू वेट यूज करना ही नहीं था, बोले कर लिया साहब, ठीक है गलती हो गई। While you do not know the book value weight he used, you have been provided the following. ठीक है, क्या क्या बोला, के ई दिया हुआ है, के डी दिया हुआ है, हमें तो किससे निकालना, मार्केट, तो देख लेते हैं मार्केट वैल्यू दिया तो मार्केट वैल्यू के हिसाब से हम वैल्यू ऑफ FIRM निकाल देंगे। हमें market value weight, market value of equity is 3 times of book value of equity. बेटे ये लो फंसा दिया, सीधा सीधा दे देता मार्केट वैल्यू वेट तो उसके हिसाब से के ओ निकालते और वैल्यू FIRM निकाल देते एक्यूरेट। लेकिन भाई साहब उन्होंने कहा कि मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना होगा, मतलब जो बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी होगा ना उसका 3 गुना ज़्यादा, ठीक। और market value of debt book value of debt के बराबर होगा, और आपको क्या निकालना, correct value of FIRM company. अच्छा क्वेश्चन है। तो अब सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट वैल्यू ऑफ कंपनी मतलब वैल्यू ऑफ FIRM तो मैं सीधा निकालूँगा, value of firm is equal to free cash flow for the firm divided by K O minus G. बस ये वाला कौन सा चाहिए मुझे, मार्केट वैल्यू, पर ये कौन सा किया है उसने, बुक वैल्यू के हिसाब से काम किया। लेकिन एक बात बताओ, क्या वैल्यू ऑफ FIRM दिया हुआ है? यस। क्या ये दिया हुआ है? यस। क्या ये दिया हुआ? तो ये निकाल लो पहले, पहले निकाल लीजिए overall cost of capital K O, किसके हिसाब से, बुक वैल्यू के हिसाब से। चलो पहले वो काम करते। तो calculation of K O as per book value weights, ये दिया, ये दिया, ये दिया, ये एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, और एक्स की वैल्यू कितनी आई, 9%, ठीक। अब हमको ये मालूम, हमको मालूम है कि यार ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल ऐसे निकलता है, K into W E, K D into W D, ये मालूम है, ये मालूम है, ये, ये निकाल, ये कितना है 9। तो एक को लिया मैंने डब्ल्यू ए और एक को लिया 1 माइनस डब्ल्यू ए, कहाँ पढ़ा ये डिटेल में, पोर्टफोलियो सिक्योरिटी एनालिसिस पता नहीं कहाँ का। तो इसके हिसाब से वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना आया 0.5 और वैल्यू ऑफ डेट कितना है 0.5। बोले वैल्यू ऑफ डेट में कोई चेंज नहीं है साहब, वैल्यू ऑफ इक्विटी जो है बुक वैल्यू से 3 गुना ज़्यादा है, तो इंटू 3 कर लेते हैं, तो ये आ गया value of equity 1.5, value of debt 0.5, तो दोनों मिलाकर कितना हो गया 2। तो क्या वेट निकाल सकते हैं, 1.5 डिवाइडेड बाई 2, 0.5 डिवाइडेड बाई 2, तो वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना आया 0.75 और वैल्यू ऑफ डेट कितना आया 0.25। और इसके हिसाब से फिर हम लोगों ने ये निकाला क्यू बारह into point seven five market value के हिसाब से, तो ये आ गया 10.5 और इसको हमने यहाँ रखकर करेक्ट वैल्यू ऑफ FIRM निकाली। ये भी क्वेश्चन अच्छा था, करेक्ट वैल्यू ऑफ FIRM, ठीक है, ओके सर। ये एक क्वेश्चन है, calculate the value of share from the following, value of share निकालना।
प्रॉफिट दिया कंपनी का 290 करोड़, इक्विटी कैपिटल दिया 1300 करोड़। पार वैल्यू ऑफ शेयर मतलब एक शेयर का फेस वैल्यू, फेस वैल्यू है चालीस रुपए। Debt ratio, debt divided by debt plus equity 27%। Long run growth rate of the company है आठ percent, beta point one, risk free interest rate eight point seven, market return दिया टेन पॉइंट थ्री, कैपिटल एक्सपेंडिचर है डेप्रिसिएशन चेंज इन वैल्यू। निकालना क्या है? Value of share. Value of share कैसे निकाला जाता है? अगर मैं कहूँ कि इक्विटी वालों के लिए, इक्विटी वालों के लिए कितना, एक शेयर पे कितना, तो मेरी बात समझो, आराम से समझते हैं क्वेश्चन को। प्रॉफिट कितना है? 290 करोड़। ये क्वेश्चन डला हुआ है, ये क्वेश्चन मेरा ऑलरेडी डला हुआ है, 290। और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं सर? नंबर ऑफ शेयर्स, तो सबसे पहले नंबर ऑफ शेयर्स निकाल लेते हैं। 1300 डिवाइडेड बाय 40, सर 32.5। तो यहाँ डिवाइड किससे करेंगे? 32.5। तो ये आ गया आपका 8.923 ईपीएस, ईपीएस आ गया। कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर होने वाला? हाँ, टोटल में दिया तो ठीक है, <clears throat> नहीं दिया तो हम पर शेयर भी देखेंगे। तो अब इसको देखो, capital expenditure minus depreciation plus, तो ऐसा कुछ करते थे सर, 47 ये खर्चा होने वाला है, ठीक है सर, वर्किंग कैपिटल का खर्चा ये होने वाला 3.45, यस, पर सर डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा प्लस, मतलब ये दोनों खर्च, डेप्रिसिएशन बचेगा मेरा, डेप्रिसिएशन कितना बचेगा 39, तो नेट मेरा खर्चा कितना होने वाला है, नेट इन्वेस्टमेंट बोलते थे हम इसको, 47 प्लस 3.45 माइनस 39, तो 11.45, नहीं यार, 47 प्लस 3.45 माइनस 39, हाँ ना सर उतना ही तो भाई ग्यारह रुपया पैंतालीस पैसे का खर्चा होने वाला है। तो ठीक है ना सर, वो भी यहाँ से माइनस कर दो। लेकिन बेटे वो जितने भी एक्सपेंडिचर है, ज़रूरी नहीं है कि जो एक्सपेंडिचर होते हैं वो पूरा की पूरा पैसा इक्विटी का लगता होगा, कुछ पैसे डेट वाले के भी, कुछ पैसे इक्विटी वाले के भी। और इक्विटी वालों से शेयर इश्यू नहीं करते हैं, जो पैसा है उसी का हम, आखिर ये पैसा किसका, इक्विटी वालों का ना, इसी में से यूज कर लेते, इसी में से खर्च कर लेते, पर खर्च पूरा नहीं करेंगे। जितना कैपिटल एक्सपेंडिचर लगने वाला है हम अपना कैपिटल स्ट्रक्चर मेंटेन करते हुए चलेंगे। It means हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर क्या है, हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर है कि डेट हमको 27% रखना है। अगर डेट हमको 27% रखना तो इक्विटी वालों से कितना पैसा काटोगे, सौ माइनस सत्ताईस, सेवेंटी थ्री परसेंट इक्विटी वालों से वसूल करोगे। इट मीन्स हमारी पॉलिसी ये है कि जितना पैसा जितना लगता है उसका 73% इक्विटी वाले देंगे और डेट वाले 27% देंगे। डेट वालों से तो हम वसूल कर लेंगे, वो पूछा नहीं है, इक्विटी वालों से वसूल नहीं करेंगे, इसी में से कट कर देंगे। तो देख लेते हैं भाई कितना 73% इंटू इक्विटी वालों का देख लेते हैं, 11.45 इंटू 73%, तो 8.3585, ये इसमें से कट करने के बाद free cash flow for equity आ जाएगा, ऑटोमेटिक आ जाएगा free cash flow for equity, क्योंकि यहाँ प्रेफरेंस शेयर तो है नहीं। ओके सर, ये बात है क्या? हाँ बेटे यही बात है। अब आया समझ में? ठीक है सर, तो वही मैंने काम किया होगा। पहले निकाला नंबर ऑफ शेयर्स, फिर प्रॉफिट पर शेयर निकाला, उसमें से ये मैंने नेट इन्वेस्टमेंट किया 4739, ये आ गया नेट इन्वेस्टमेंट इसका, ये आ गया, ये सीधा सीधा कर लिया। इक्विटी का फाइनेंस, तो ये आ गया free cash flow for equity per share. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं सर। अब दिक्कत ये है कि मांगा क्या, वैल्यू ऑफ शेयर। तो वैल्यू ऑफ शेयर निकालने के लिए सर मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए free cash flow for firm for equity first year का, डिवाइडेड बाय क्या चाहिए, के ई माइनस जी। ये तो हो जाएगा। ये कितना आया था, 0.5645, 1 पॉइंट, ग्रोथ रेट कितना चेक करो, 8%, तो 1.08 माइनस 0.08, चेक करो के ई कितना दिया, के ई नहीं दिया साहब। अगर के ई नहीं दिया तो सी ए पी एम लगाएंगे, और सी ए पी एम लगाएंगे तो हमें रिस्क फ्री रेट चाहिए 8.7, ठीक है, और आर एफ आर एम भी दिया तो R M minus R F हो जाएगा, ठीक है। बीटा कहाँ दिया सर, बीटा दिया point one, point one beta, और उसके सामने रिस्क फ्री लिखा है। भाई कंफ्यूजन है यार, जनरली रिस्क फ्री का बीटा जीरो होता है, पॉइंट वन दिया तो क्या ये कंपनी का बीटा है, और कंपनी का बीटा तो सिर्फ पॉइंट वन, बड़ा दिक्कत था पर मानना पड़ा। और मैंने बीटा कितना ले लिया, पॉइंट वन, तो सी ए पी एम के हिसाब से निकाला 8.86, पक्का यहाँ क्या जाएगा 0.086, तो वैल्यू ऑफ पर शेयर आ ही जाएगा।
ये आ गया, छोड़ दो, कैलकुलेशन आप देख लेना, ठीक है सर। करेक्ट आंसर तो बता दो, 886 है ना, ये लो पॉइंट जीरो, पहले ये ले eight eight six minus point zero eight point five six four five into one point zero eight divided by M R C equal to, ये लो भाई seventy point eight nine, this is value per share, ठीक है। ब्रेक ले ले, ठीक है सर, थोड़ा सा ब्रेक। चलो जी आगे चलें। यस सर, तो अब एक और क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, हालाँकि क्वेश्चन कौन से टॉपिक पे है, टॉपिक का नाम है वैल्यू ऑफ स्ट्रैटेजी। इसमें होता क्या है बेटे, मेरी बात समझने की कोशिश करना, हमारा अल्टीमेटली वही है FREE CASH FLOW, पर मैं फिर से बोल रहा हूँ कि हमारी पहले से एक हमारा बिजनेस चल रहा है, ठीक है सर, और उस कांस्टेंट ग्रोथ है कि भाई वो कोई ग्रोथ ही नहीं है, मतलब बस स्टेबल है, चला जा रहा है। पर हमारे मन में आया है कि यार बिजनेस को बढ़ाना चाहिए, एक्सपांसन करना चाहिए, और हम एक्सपांसन करने को तैयार हो गए। नो डाउट शुरू में पैसा लगेगा, पर बोले ग्रोथ मिल जाएगा एबनॉर्मल का। शुरू में जैसे होता क्या है, एक बिजनेस है और हम कुछ बड़ा बनाएँगे तो वो 2-3 साल तक ग्रोथ करेगा, उसके बाद हम सारे कस्टमर को कैप्चर कर लेंगे, भाई कस्टमर एक लिमिट से ज़्यादा नहीं होंगे, उसके बाद फिर वो इस्टेब्लिश हो जाएगा। मेरी बात समझना, हम एक स्ट्रेटजी बना रहे हैं जिससे नो डाउट हमारे बिजनेस में ग्रोथ होगी आने वाले 2-4 सालों तक। उसके बाद फिर बिजनेस क्या हो जाएगा, पूरे कस्टमर हम कैप्चर करें मैक्सिमम, उससे ज़्यादा तो हो ही नहीं सकता, फिर स्टैब्लिश हो जाएगा। तो वो स्ट्रेटजी से हमें जितना भी फायदा होगा, पहले कोई स्ट्रेटजी थी नहीं, जैसा चल रहा है वैसे चलाओ, या तो स्ट्रेटजी एडॉप्ट करो और उससे एक्स्ट्रा कमाओ, वो जो एक्स्ट्रा कमाओगे this is value of strategy, उसको कहा जाएगा वैल्यू ऑफ स्ट्रेटजी। बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। लिखा ABC company is considering a new sales strategy that will be valid for next 4 years, 4 साल तक वैलिड रहेगी, ठीक। उसके बाद सेल्स जो है वो एस्टैब्लिश हो जाएगी, ग्रोथ टाइप का होगा। They want to know the value of a new strategy. हमें value the following information relating to the year which has just ended is available. Just पहले का सेल्स दिया हुआ है, ग्रॉस मार्जिन दिया है, ठीक है, administration, selling and distribution expenses है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स है और टैक्स है तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, ठीक है। बैलेंस शीट में फिक्स एसेट्स है, करंट एसेट है, इक्विटी है।
मतलब फिक्स एसेट इस साइड का, इधर इक्विटी हो गया। If it adopt the new strategy, sales बोले बढ़ जाएगी कितने परसेंट से, 20% पर ईयर फॉर 3 इयर्स, और फोर्थ ईयर के बाद स्टैब्लिश हो जाएगी 20% से। Gross margin ratio, asset turnover ratio and capital structure and income tax rate will remain unchange. फिर से बोल रहा हूँ क्या लिखा है, बोले जीपी सेम रहेगा, ठीक है जी। इंपॉर्टेंट है fix asset turnover ratio same रहेगा। कैपिटल स्ट्रक्चर में डेट इक्विटी रेशियो जो रहा रहेगा वो सेम रहेगा, ये डेट तो दिख ही नहीं रहा मुझको। डेप्रिसिएशन लगाया जाएगा 10% of net fix asset at the beginning, बेटे ये इंपॉर्टेंट लाइन है, बिगिनिंग ऑफ द ईयर में लगाया जाएगा। कंपनी का टारगेट रेट ऑफ रिटर्न है 15%, determine the incremental value due to adoption of the new strategy. ठीक है, ओके सर। पहली बात, अगर हम न्यू स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करते तो कितना कमा रहे थे सर? हम इतना कमा रहे थे 1400 लाख। कोई ग्रोथ था कि नहीं? कोई ग्रोथ नहीं था। तो क्या इसी का हम परपेचुअल वैल्यू निकाल सकते हैं बिजनेस की? यस, और हमने बिजनेस की वैल्यू निकाला होगा और ये निकाला हमने बिजनेस की वैल्यू 1400 डिवाइडेड बाय 15% परपेचुअल है तो one nine three three three. ठीक है सर, ओके। दूसरी बात, अगर हम स्ट्रैटेजी एडॉप्ट करते हैं तो हमारा सेल्स बढ़ेगा 20%, सेल्स बढ़ेगा बोले सब चीज़ 20% से बढ़ेगा, तो ये जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है क्या ये भी 20% से बढ़ेगा? हाँ। तो क्यों हम सेल्स को बढ़ाएँगे, इसको बढ़ाएँगे, इसको सीधा नोपेट को ही बढ़ा देते हैं? यस। तो मैं इसी को 1400 को 20% से बढ़ा रहा हूँ 3 साल तक। चेक करते ये देख लेते हैं, 1400 प्लस 20% 1680 प्लस 20% 2016 प्लस 20% और फिर तो बढ़ने नहीं है। मतलब शुरू के 3 साल तक 20% में बढ़ेगा, उसके बाद चौथे साल में स्टैब्लिश हो जाएगा। अब ये तो हो गया। अब इसमें से क्या माइनस करना, कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन, ये इंपॉर्टेंट है। अब सुनो इंपॉर्टेंट क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब डेप्रिसिएशन कैसे निकालेंगे, फिक्स एसेट्स का 10%, ये है साहब फिक्स एसेट्स, ओके सर, ये है फिक्स एसेट्स। अब एक बात और लिखिए कि capital turnover ratio, asset turnover ratio same रहेगा। एसेट टर्नओवर रेशियो का मतलब क्या होता है, फॉर्मूला क्या, भूल जाओ, मुझे फॉर्मूला नहीं मालूम, पता भी नहीं करना, पर मुझे मालूम है कि यार फिक्स एसेट्स है 8000 और ये है 20000। अगर ये रेशियो ऐसा है तो ये अगर 20% से बढ़ेगा तो कोई शक की बात नहीं कि इसको भी 20% से बढ़ाना पड़ेगा। फिक्स एसेट आपको इतना तो मेंटेन करना पड़ेगा, ये सेम रहेगा।
अच्छा सर, तो वही मैंने यहाँ काम किया होगा। सबसे पहले मैंने सेल्स बढ़ा दिया, क्या है उसी के हिसाब से मैं फिक्स एसेट, मतलब बीस हज़ार प्लस बीस परसेंट चौबीस हज़ार प्लस बीस परसेंट अट्ठाईस हज़ार आठ सौ प्लस बीस परसेंट, ये हो गया। और चौथे साल तो बढ़ना नहीं है। उसी के हिसाब से फिक्स एसेट्स, फिर मैंने क्या निकाला यार, फिक्स एसेट्स अभी कितना है, इसको भी मैं बीस परसेंट से बढ़ा सकता हूँ क्या? यस, तो मैंने किया कि आठ हज़ार प्लस बीस परसेंट नौ हज़ार छः सौ प्लस बीस परसेंट ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस। सर ये चालीस परसेंट क्या लिखा बेटे, चाहो तो ऐसे कर लो, चाहो तो इसका चालीस परसेंट निकालोगे तो ये आ जाएगा। हम बात देखिए, अब सवाल है डेप्रिसिएशन का, बिल्कुल ध्यान से समझना। डेप्रिसिएशन, जो डेप्रिसिएशन लगने वाला है, डेप्रिसिएशन वो बिगिनिंग पे, मतलब पहले साल किस पे लगेगा, आठ हज़ार पे लगेगा, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ पहले साल का डेप्रिसिएशन नौ हज़ार छः सौ पे नहीं लगा सकते, कितने पे लगाना पड़ेगा, आठ हज़ार पे। तो आठ हज़ार इंटू दस परसेंट आठ सौ, ये आठ सौ डेप्रिसिएशन यहाँ लगा, यहाँ लगेगा, पर यहाँ के लिए बिगिनिंग वैल्यू ये वाली हो जाएगी नौ हज़ार छः सौ। तब नौ हज़ार छः सौ का दस परसेंट नौ सौ साठ, फिर यहाँ ग्यारह हज़ार पाँच सौ और फिर यहाँ इस तरह से डेप्रिसिएशन हो जाएगा। तो हो गया ना sir, fix asset minus depreciation. बेटे ये कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं है, ये फिक्स एसेट मेंटेन करना है। ये क्यों निकाला, क्योंकि मुझे डेप्रिसिएशन चाहिए। अब सुनो ध्यान से, मेरी बात ठीक से समझना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बोलने वाला हूँ यार। फिक्स एसेट थी आठ हज़ार, ओके, आठ हज़ार में से तो सर आठ सौ तो डेप्रिसिएशन लग गए, आठ हज़ार माइनस आठ सौ तो सर फिक्स एसेट की वैल्यू बची सात हज़ार दो सौ। बेटे सुनोगे, फिक्स एसेट्स की वैल्यू सात हज़ार दो सौ, पर हमको मेंटेन करना है नौ हज़ार छः सौ, तो सर फिक्स एसेट खरीदना पड़ेगा। यस, नौ हज़ार छः सौ माइनस सात हज़ार दो सौ, तो हमें चौबीस सौ के फिक्स एसेट खरीदना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? आठ हज़ार था शुरू में, आठ सौ डेप्रिसिएशन कटा तो कितना बचा, सात हज़ार दो सौ। जबकि फिक्स एसेट मेंटेन कितना करना है, नौ हज़ार छः सौ, तो एक्स्ट्रा फिक्स एसेट कितनी लगेगी, नौ हज़ार छः सौ माइनस सात हज़ार दो सौ, चौबीस सौ। ठीक, चाहो तो आप फिक्स एसेट अकाउंट बना लेना, आप तो यार सीए लोग हो अकाउंट में एक्सपर्ट। सर मान लो हमें यहाँ की एडिशनल फिक्स एसेट निकालना है, तो नौ हज़ार छः सौ थी, नौ सौ साठ तो डेप्रिसिएशन लगा, नौ हज़ार छः सौ माइनस नौ सौ साठ, तो आठ हज़ार छः सौ चालीस फिक्स एसेट बचा है, जबकि रखना है ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस माइनस ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस, तो एडिशनल फिक्स एसेट कितने का लगेगा, दो हज़ार आठ सौ अस्सी। ठीक, मैंने आपको बता दिया, बाकी लेक्चर में मैंने करवाया हूँ, डिटेल में अच्छे से करवाया हूँ, पर ये समझ जाओगे आप। तो ये है एडिशनल, इतना खर्चा है फिक्स एसेट पे, और 800 क्या है डेप्रिसिएशन, तो नेट कर सकते हो चौबीस सौ माइनस आठ सौ, तो यहाँ कितना आ जाएगा सोलह सौ, अट्ठाईस सौ अस्सी माइनस नौ सौ साठ, तो ये आ गया उन्नीस सौ बीस। इस तरह से काम होगा।
सेम वर्किंग कैपिटल का भी कर लेते हैं। वर्किंग कैपिटल पहले कितना है, चार हज़ार, तो ये भी बीस बीस परसेंट से बढ़ा, तो एक्स्ट्रा यहाँ कितना लग रहा है आठ सौ, यहाँ कितना लग रहा है नौ सौ साठ, यहाँ कितना आ गया ग्यारह सौ बावन, ये तो कर चुके हैं आठ सौ, नौ सौ साठ, ग्यारह सौ बावन, और यहाँ ऑफसेट हो जाएगा। ठीक है, अब सेल्स ही बढ़ना बंद हो गया तो वर्किंग कैपिटल भी बंद हो जाएगा। तो ये फोर्थ ईयर का है, इसका टर्मिनल वैल्यू निकाला तो सोलह हज़ार एक सौ अट्ठाईस आ गया। First year, second year, third year में लॉस हो रहा है, कैपिटल एक्सपेंडिचर लग रहा है थोड़ा थोड़ा, लेकिन फोर्थ ईयर से यार पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका क्या निकालना पड़ेगा, प्रेजेंट वैल्यू। पर ये कब का निकला, थर्ड ईयर, और ये थर्ड ईयर का माइनस में है, तो इन दोनों को सेट करके थर्ड ईयर का निकाल लेते हैं कैश फ्लो। सोलह हज़ार एक सौ अट्ठाईस माइनस ये कर दिया तो ये आएगा पंद्रह हज़ार। अब प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं, देश देश और ये प्लस में है, तो ये वैल्यू ऑफ बिजनेस निकला। वैल्यू ऑफ बिजनेस अगर हम न्यू स्ट्रेटजी एडॉप्ट करते हैं तो इतना, अगर नहीं करते हैं तो इतना, नाइन थ्री थ्री थ्री। तो उस हिसाब से मेरे स्ट्रेटजी की वैल्यू तो नेगेटिव में आ गई है। और क्या हमें ये स्ट्रेटजी एडॉप्ट करना चाहिए? बिल्कुल नहीं सर, कोई मतलब नहीं। ठीक, तो ये क्वेश्चन था, बेहतरीन क्वेश्चन। ये लो भाई, chop shop approach. Chop shop approach या ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच क्या है? हम बिजनेस का जब जब भी वैल्यू निकाल रहे थे तो हम क्या कर रहे थे, हम FREE CASH FLOW या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ऐसा बोल दो, इसको मल्टीप्लाई कर रहे थे प्राइस अर्निंग रेशियो से, कैपिटलाइजेशन रेशियो से, या फिर तो इस तरह से हम क्या निकालते थे, मार्केट कैप या मार्केट वैल्यू। यही काम हो रहा था। It means पूरा की पूरा फोकस किस पे होता था, अर्निंग पे होता था, अर्निंग। सर जी क्या किसी भी बिजनेस की वैल्यू निकालने के लिए अर्निंग ही इंपॉर्टेंट है? क्या इसके अलावा अलग-अलग फैक्टर भी हो सकते हैं? यस। आप सेल्स भी तो देखिए, आप एसेट्स भी तो देखिए। तो अभी करना क्या है आपको, ये अर्निंग बना किससे, प्रॉफिट आया कैसे, उसको ब्रेकअप कीजिए। It means आप नेट एसेट्स देखिए उस कंपनी की, उस कंपनी के सेल्स देखिए। कई कंपनी ऐसी होती है जिसमें नेट एसेट्स इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। तो मैं आपसे बोल रहा हूँ कि कंपनी की वैल्यू सिर्फ अर्निंग को देख के आप डिसाइड नहीं कर सकते। इस हाँ ये भी एक फैक्टर है, लेकिन ये लोग भी तो एक फैक्टर है, और इसके लिए कैपिटलाइजेशन रेट सबका ले लीजिए, मतलब ब्रेक कर लीजिए पूरी कंपनी को थोड़े-थोड़े पार्ट में ब्रेक कीजिए और उससे कैपिटलाइज, कैपिटलाइजेशन वैल्यू निकालिए, कैपिटलाइज वैल्यू। अर्निंग को बेस लिया, नेट एसेट को बेस लिया, सेल्स को बेस लिया, और इसके लिए ये सबका बना, और फिर आप चाहो तो एवरेज कर लीजिए। It means chop shop approach या ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच क्या बोलता है, बोलता है सिर्फ आप एक को बेस नहीं ले सकते। दूसरी बात, आप प्राइस अर्निंग रेशियो बेस ले रहे हो तो सर रिटेल मार्केट अलग होता है, होलसेल मार्केट अलग होता है, सबके लिए एक जैसा प्राइस अर्निंग रेशियो कैसे ले सकते हो आप कंपैरिजन? तो बोले सबको अलग अलग कीजिए, अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए कैपिटलाइजेशन रेट अलग अलग हो सकता, तो बोले वैसे यूज कीजिए, ठीक है। इसी पे ये क्वेश्चन है, ये करवाया हूं मैंने। Using the chop shop approach or breakup value approach, assign a value of Cranberry Limited whose stock is currently trading, अभी कितना है, euro 4 million. For Cranberry Limited, the accounting data set for three business segment, wholesale है, रिटेल है और जनरल सेंटर, और डेटा दे रखा है, सेल्स दे रखा तीनों का, एसेट दे रखा है, होलसेल रिटेल जनरल, और ऑपरेटिंग इनकम दे रखा। Industry data for pure play firm have been compiled and are summarized as follows. Capitalization rate दे रखा सेल्स का, एसेट्स का और ऑपरेटिंग इनकम का। होलसेल है, रिटेल है, तो सबसे पहले काम क्या करें सर, सबसे पहले हम एक बिजनेस पकड़ लेते होलसेल, सेल्स को अलग कैपिटलाइज करोगे, एसेट कैपिटलाइजेशन जैसे हम EPS into price earning ratio कर रहे थे ना, अब सेल्स को लीजिए और कैपिटलाइजेशन रेट से मल्टीप्लाई कीजिए। सेल्स लिया मैंने दो पच्चीस, छः लाख और पचहत्तर हजार, दो पच्चीस छः लाख पचहत्तर हजार, कैपिटलाइजेशन रेट नीचे दिया है point eight five, one point two, point eight, उससे मल्टीप्लाई कर दिया तो कैपिटलाइजेशन रेट आ गया। ये आ गया टोटल कैपिटलाइजेशन, क्योंकि तीन चीज को बेस लिया, एवरेज कर दिया तो ये आ गया यूरो। ऐसी कौन सी बिजनेस का किया, रिटेल बिजनेस का किया, ऐसी कौन सा जनरल बिजनेस का किया, और अब तीन है, इसको, इसको और इसको, इन तीनों को ऐड कर दिया तो ये आ गया वैल्यू ऑफ कंपनी। ठीक, ये कौन सी कंपनी की, ये होलसेल बिजनेस की वैल्यू निकल गई, ये किसकी रिटेल बिजनेस की वैल्यू, और ये किसकी जनरल बिजनेस की वैल्यू। तो ये आ गया वैल्यू ऑफ FIRM। जबकि कंपनी की वैल्यू अब हम कंपैरिजन कर रहे हैं कि टोटल मार्केट वैल्यू कितना है, स्टॉक कितना है, बोले ये है, तो डिसाइड कर लेंगे अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है। ओवर प्राइस है, जबकि इसको मैंने कैपिटलाइजेशन किया तो वैल्यू कितना आया इतना, जबकि वैल्यू स्टॉक मार्केट में कितना चल रहा है इतना। ठीक है, खैर इतना रिसर्च करना ही नहीं था, बस उसने कहा वैल्यू निकालो तो हमने निकाल लिया। ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत थी सर, कोई दिक्कत नहीं थी। और ये लो बेटे इंटरेस्ट कवरेज रेशो आपके लेवल का है नहीं है ये? अच्छा सर कहाँ का है इंटरेस्ट Coverage ratio, interest coverage ratio C inter level का फॉर्मूला पता है आपको? पता है सबसे पहले क्या होता है EBIT और उसमें से माइनस क्या होता है इंटरेस्ट, तो क्या आता है EBT। Interest को कवर कौन करता है? कवर EBIT। तो फॉर्मूला मालूम है क्या फॉर्मूला है? EBIT divided by interest. अगर मैं यहाँ लिखूं कि चालीस हज़ार है EBIT और इंटरेस्ट है चार हज़ार, तो आंसर कितना आएगा टेन। इसका मतलब समझा सकते हो, रीड कर पाओगे? यस सर, हम इतना कमाते हैं कि इंटरेस्ट जितना देना है ना उससे दस गुना ज़्यादा कमाते हैं, खूब कमाते हैं। और किसी कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशो है फाइव, मतलब उस कंपनी को जितना इंटरेस्ट देना उससे पाँच गुना ज़्यादा कमाती है। कौन सी कंपनी अच्छी सर? जिसका इंटरेस्ट कवरेज रेशो ज़्यादा रहेगा वो अच्छी। कॉमन सेंस है, ये तो बच्चों वाला काम है सर, यही बच्चों वाला काम आप करवाने वाले हो, क्या करें भाई, मजबूरी है। देखो Tiger Limited is presently working with EBIT दिया हुआ नब्बे लाख। It's present borrowing, अभी का बोरोइंग दिया, ये है, ये है, बहुत सारा बोरोइंग है। The sales of the company are growing and support this company propose to obtain additional, बोले और सौ लाख रुपए बोरोइंग करेंगे, कितने परसेंट के हिसाब से? सोलह परसेंट के हिसाब से। पर इसकी वजह से EBIT बढ़ जाएगा और कितना हो जाएगा? पंद्रह परसेंट। EBIT भी बढ़ेगा, इंटरेस्ट भी बढ़ेगा। चेक करते हैं interest coverage ratio. Calculate the change in interest coverage ratio after additional borrowing is effected and comment on the arrangement. बस पैसा उधार और लेने से पहले का इंटरेस्ट कवरेज रेशो और लेने के बाद का इंटरेस्ट कवरेज रेशो को चेक कर लेते हैं। इंटरेस्ट कवरेज रेशो का फॉर्मूला आपके पास है, तो EBIT divided by interest, EBIT नब्बे और इंटरेस्ट कितना सेवेंटी, सेवेंटी सेवन कैसे आया होगा? तीन सौ का बारह परसेंट, दो सौ का पंद्रह परसेंट, सौ सेवेंटी सेवन, तो ये आया इंटरेस्ट कवरेज रेशो। अब उधार लिया सौ लाख तो पंद्रह परसेंट से EBIT बढ़ जाएगा, तो इंटरेस्ट कवरेज रेशो ये है। पहले ये था, ये तो कम हो गया भाई, कम हो गया तो फिर ये अच्छी बात नहीं है। The interest coverage ratio decline, hence we should not borrow additional amount. बस और कुछ नहीं। अब करते हैं गियरिंग ऑफ बीटा, बस उसी पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करूँ, गियरिंग ऑफ बीटा। हाँ जी, अब बात है gearing of beta. This is the last topic of corporate valuation. Sir होता क्या है गियरिंग ऑफ बीटा? तो बेटे बात समझना, अ, हम लोगों का ये मानना है कि डेट एक टाइप का रिस्क है कंपनी के लिए।
और जिस कंपनी में डेट है, लीवर्ड है, लीवरेज बीटा भी बोलते हैं, जिस कंपनी में डेट है उस कंपनी का इक्विटी बीटा ज़्यादा होगा। सर बात समझ में नहीं है, सुनना मेरी बात को ठीक से, रिवीजन करना है बेटे, इसलिए थोड़ा स्पीड से चलूंगा। फिर से बोल रहा हूँ, रिवीजन कर रहा है इसलिए स्पीड से चलूंगा, पर कोशिश करूंगा कि आपके समझ में आ जाए। मान लो किसी कंपनी का free cash flow to the firm पाँच लाख रुपए पर पेज, ठीक है। अगर मैं बोलूं वैल्यू ऑफ FIRM निकालना, तो वैल्यू ऑफ FIRM सीधा दिस, कोई ग्रोथ नहीं है तो दिस डिवाइडेड बाय क्यू, आपको आर एफ दिया और आर एम दिया, ठीक है। आर एफ और आर एम दिया, एक FIRM क्या नाम है, इलेक्ट्रॉनिक FIRM, और एक बैलेंस शीट। इक्विटी है सात लाख का, डेट है तीन लाख का, एसेट्स है, टोटल एसेट्स कितने का है, दस लाख का, तो ये है दस लाख। अब एक बात मैं आपको बता रहा हूं कि ऐसा है कि यार इकोनॉमी चेंज होता है, इकोनॉमिक, तो क्या कंपनी की वैल्यू भी चेंज हो जाती है? यस। और अभी तक हमने ये देखा है कि जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक FIRM है, मैं आपको पास्ट हिस्ट्री बता रहा हूँ, जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक FIRM है, अगर इकोनॉमी दस परसेंट से गिरता है, इकोनॉमी दस परसेंट से गिरता है, तो कंपनी की जो वैल्यू है ना वो बीस परसेंट से गिर जाती है। मैं शेयर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कंपनी की एसेट्स की बात कर रहा हूँ। एसेट्स की वैल्यू में भी तो कमी आती होगी, जिस प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो उसके एसेट्स की वैल्यू में कम। हाँ सर, तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर इकोनॉमी डाउन होगा तो एसेट्स की वैल्यू, इकोनॉमी दस परसेंट तो एसेट्स की वैल्यू बीस परसेंट से डाउन होगा, तो उस कंपनी का एसेट बीटा, एसेट की मैं बात करूं तो उस कंपनी का एसेट्स बीटा, बीटा कितना होगा, टू। यही बात है। तो ओवरऑल बीटा बोलो या एसेट्स बीटा बोलो, कितना है, टू। इकोनॉमी दस परसेंट से तो एसेट्स ट्वेंटी परसेंट से। यहां तक बात समझ में आती है? यस। इसका मतलब सर एसेट्स जो है दस लाख से कितना हो गया, आठ लाख। यहां तक ठीक है, ओके सर। सिर्फ एक क्वेश्चन सिंपल सा, लिक्विडेशन पढ़ा था किसी जमाने में? हाँ, अगर एसेट्स कम हो जाती है, वैल्यू कम हो जाती है, तो पहले पैसा कौन ले जाएगा, डेट वाला, और उसके बाद जो पैसे बचेंगे वो किसको बचेंगे, मिलेंगे इक्विटी को। यही बात है। तो अगर एसेट्स की वैल्यू कम हो जाती है तो डेट वालों को कोई नुकसान नहीं है भाई, उनका रिस्क फ्री होता है। जो लॉस है वो किसको है, वो इक्विटी को होता है। It means अगर कह-, मैं आपसे कहूँ डेट की वैल्यू तीन लाख तो तीन लाख ही है, पर इक्विटी का वैल्यू सात लाख से कितना हो गया, पाँच लाख हो गया। यहाँ तक ठीक है। फिर से एक एजम्पशन, एक टॉपिक, एक लॉजिक मेरे साथ में है।
एसेट्स कम होगा तो नो डाउट डेट को भी फर्क पड़ेगा, इक्विटी को भी, पर मानना यह है डेट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उनको तो पैसा मिलेगा मिलेगा। जो लॉस बियर करेंगे वो कौन लोग करेंगे, इक्विटी वाले बियर करेंगे। तो अब मेरा सिंपल सा क्वेश्चन, इकोनॉमी 10% से डाउन हुआ, ओके, एसेट्स 20% से डाउन हुआ, ठीक है भाई, इक्विटी शेयर होल्डर कितने परसेंट से उनकी वैल्यू डाउन हो गई सर ये बताइए। इसको बोलेंगे बीटा ऑफ इक्विटी। फिर से इकोनॉमी 10% से, एसेट्स 20%, तो बीटा ऑफ एसेट्स कितना, एसेट्स बीटा 2। मैं कहता हूं बीटा ऑफ इक्विटी बताइए, वो भी निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा? पहले कितना था सर 7 लाख, अब कितना होगा इक्विटी 5 लाख, बेस तो 7 लाख ही रहेगा, तो बोलो कितना परसेंट, 28.57%। और 28.57% डिवाइडेड बाय 10 तो 2.857। मैं क्यों निकालना चाहता हूं बीटा ऑफ इक्विटी, क्योंकि मुझे के ई निकालना है और फिर के डी निकालना है, और फिर मुझे क्या निकालना पड़ेगा, मुझे के ओ निकालना है, फिर मुझे फाइनली क्या निकालना पड़ेगा, वैल्यू, मुझे के ओ निकालना है। ओके, के ओ निकालने के लिए मुझे के ई और के डी लगेगा, और के ई निकालने के लिए मुझे बीटा लगेगा, और बीटा कौन सा, इक्विटी वाला, इसलिए मैं ये काम कर रहा हूँ। सर एक बात, हाँ बोलो सर, ये जमाने भर की चीज़ें हमें ये निकालना ना बीटा ऑफ इक्विटी। हाँ सर प्लीज़ बताओ ना, इसके लिए कोई फॉर्मूला है ना बेटे, वेटेड एवरेज। और सुनो ओवरऑल बीटा का फॉर्मूला क्या, एसेट बीटा का weighted average, beta of equity E, E plus D, weighted average ना यार, beta of debt D, D plus E. अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा है तो हम डेट को रिस्क फ्री मान के चलेंगे, डेट का बीटा जीरो, अगर ये जीरो तो ये पूरा की पूरा हट जाएगा, तो बचा क्या ये। अगर मैं कहता हूं मुझे क्या निकालना है, बीटा ऑफ इक्विटी, मुझे क्या दिया है 2 मालूम है मुझे, यस, डेट कितना है चेक करो, वेटेड एवरेज पता ना 7 लाख 3 लाख, तो बताओ मुझे इक्विटी के, इक्विटी कितने का है 7 लाख, और दोनों मिलाकर कितना है 10, अगर मैं करूंगा तो ऑटोमेटिक कितना जाएगा 2.857, 2.857। कसम खा लो बेटे कसम, हमें इसको बोला जाता है गियरिंग ऑफ बीटा, गियर जहां डेट है वहां। तो हमें एक बात याद रखनी है, एसिड बीटा बोलेगा या ओवरऑल बीटा बोलेगा, उसका फॉर्मूला वेटेड एवरेज। आपको ये देगा तो आपको ये निकालना पड़ेगा। मैं क्यों निकाल रहा हूँ, क्योंकि मुझे के निकालना। क्या मुझे बीटा ऑफ इक्विटी पता लग गया? यस। बीटा ऑफ इक्विटी अगर पता लग गया तो मैं क्या के ई निकाल सकता हूँ? यस। बस यहाँ बीटा ऑफ इक्विटी ये निकल गया के ई। क्या के डी भी निकाल सकता हूँ? यस, 8% दिया हुआ आर एफ। क्या वेटेड एवरेज कर सकता हूँ? ये क्या निकल गया के ओ, और के ओ निकल गया तो क्या निकल जाएगा वैल्यू ऑफ। बाकी कुछ नहीं, बाकी बहुत सारा मैंने डिटेल में समझाया हूँ, 2-3 घंटे इसी लेक्चर में ये समझाने में 2 घंटे खराब हुए हैं, खराब नहीं अभी तो आपको स्पीड से समझना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, simple weighted average. Okay sir, weighted average से काम करेंगे। सर एक एग्जांपल और देखिए क्या, यस, CA FREE CASH FLOW दो लाख, ओवरऑल बीटा दिया है, मतलब सर बीटा ऑफ एसेट दिया है तो हमको क्या निकालना पड़ेगा, के ई निकालना पड़ेगा, उसके लिए बीटा ऑफ इक्विटी लगेगा, आर एफ आर एम दिया, डेट और इक्विटी दिया, वैल्यू ऑफ FIRM निकालना। तो सबसे पहले हम एसेट बीटा की को यहाँ यूज करेंगे और इसको यूज करके पाँच लाख का हमारा इक्विटी है, पाँच लाख कहाँ गया ये है, और दोनों मिलाकर नौ लाख यहाँ आ गया तो बीटा ऑफ इक्विटी आ गया। और इसके हेल्प से हमने क्या निकाल लिया, के ई, क्योंकि टैक्स है ही नहीं, अगर टैक्स होता तो मैं R F one minus tax करता, तो इसी को मैंने के डी ले लिया, <clears throat> फिर के ओ, फिर क्या निकल गया साहब, वैल्यू ऑफ FIRM, simple. Sir और एक example, yes, FREE CASH FLOW एक लाख पच्चीस हजार four F, R F R M, debt equity ratio देखा one is to four, overall beta दिया है पॉइंट नाइन। ओवरऑल बीटा से सबसे पहले हमको क्या लेना पड़ेगा, beta of equity. Beta of assets is equal to beta of equity. अगर सर डेट का बीटा होता तो क्या होता, एक आध क्वेश्चन आ गया भाई, सर अगर डेट का भी बीटा होगा तो फिर क्या होगा बेटे, कुछ नहीं होगा। फिर मालूम है क्या है, यहाँ डेट का बीटा अभी जीरो है, अगर मैं यहाँ कुछ और होता तो हम यहाँ वन पॉइंट फाइव लिख देते, अगर वन पॉइंट फाइव होता तो, तो टेंशन वाली बात नहीं है। एक आध क्वेश्चन में आ गया था डेट का बीटा, बताओ। ठीक है जी, ओके सर, यही कर रहे थे ये क्वेश्चन, नहीं सर इसके अलावा ये, तो यहाँ इक्विटी कितना आ जाएगा, डेट इक्विटी, ये इक्विटी मतलब फोर, फोर फाइव, तो बीटा ऑफ इक्विटी आ गया। उससे हमने क्या निकाल लिया, के ई निकाल लिया, के डी निकाल लिया, फिर के ओ निकाल लिया, फिर वैल्यू ऑफ FIRM निकल गया, सिंपल। भाई सर इस क्वेश्चन में हमको सीखने को क्या मिला, कुछ भी नहीं भाई, वन इज टू फोर है बस। आगे चले, FREE CASH FLOW R F R M equity debt thirty percent beta of asset दे रखा वन पॉइंट वन, तो इसमें अच्छा ये है भाई, टैक्स का रेट कितना दिया है, थर्टी परसेंट, टैक्स का रेट थर्टी परसेंट, तो फिर क्या काम करना पड़ेगा, beta asset beta of equity equity debt, क्या डेट पर टैक्स सेविंग होता है, यस, तो हमको वो भी लेना पड़ेगा। This is value of equity और यहाँ क्या है, वैल्यू ऑफ डेट। सर कुछ भी बात नहीं करते हो आप, डेट पे टैक्स कैसे टैक्स सेविंग होगा, वो तो इक्विटी पर टैक्स सेविंग होता है, सॉरी इंटरेस्ट पर टैक्स सेविंग होता है। बेटे मेरी बात मैं फिर मैं आपको समझा रहा हूँ, मैं लॉजिक समझाने के चक्कर में नहीं रहता हूँ, पर फिर भी मैं आपसे बोल रहा हूँ कि ये चार लाख वन माइनस टैक्स क्या है, चार लाख इंटू पॉइंट सेवन, दो लाख अस्सी हजार है। क्या चीज है, this is value of debt is equal to दो लाख अस्सी हजार है, तो चार लाख पर वन माइनस टैक्स लिया, और मैं कह रहा हूँ डेट पे टैक्स सेविंग होता, आप कहते हो डेट पे टैक्स सेविंग नहीं होता, इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग होता। बेटे मैं आपको समझा रहा हूँ, बोलो डेट कितने का है, चार लाख, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, सात परसेंट। करो चार लाख का सात परसेंट कितना आ गया, सर अट्ठाईस हज़ार आ गया। इस पे तो टैक्स सेविंग हो सकता है, this is interest, yes sir tax saving कर लेते थर्टी परसेंट तो बचा कितना, सत्तर परसेंट। सर उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये ये है। ये क्या निकला, ये निकला इंटरेस्ट आफ्टर टैक्स। अब मेरा क्वेश्चन सुनना, तैयार हूँ। उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये, उन्नीस हज़ार छः सौ, nineteen thousand six hundred interest क्या मुझे देना पड़ेगा या, या फिर मुझे मिलेगा? यस मुझे मिलेगा। और उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये अगर मैं बॉन्ड होल्डर हूँ तो मुझे मिलेगा उन्नीस हज़ार छः सौ। कब तक मिलेगा? परपेचुअल। या मुझे जो डेट पे परपेचुअल मिलेगा उन्नीस हज़ार छः सौ रुपये, क्या उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो? Yes, divided by, divided by, divide किससे करोगे? सात परसेंट आफ्टर टैक्स, केडी से ही डिवाइड होगा, seven into point seven, four point nine percent से डिवाइड होगा, तो उन्नीस हज़ार छः सौ divided by four point nine percent, तो आंसर कितना आ जाएगा? आंसर आ जाएगा हमारा चार लाख रुपए। ठीक है, पर यहाँ टैक्स से डिवाइड किया तो यहाँ सीधा सीधा किससे डिवाइड कर देना, सात परसेंट से उन्नीस हज़ार छः सौ मिलेगा आफ्टर टैक्स है, डिवाइडेड बाय सात परसेंट करोगे तो आ जाएगा दो लाख अस्सी हज़ार। खैर ये बातें मैंने आपको कहाँ समझाया हूँ, आप ओरिजिनल लेक्चर्स देखोगे ना मेरे तो उसमें ये बातें समझ में आ जाएगी कि सीधा सीधा चार लाख आफ्टर टैक्स कर सकते हो। ये आफ्टर टैक्स लिया और यहाँ सीधा सीधा काम कर लिया। ठीक है, ओके सर। तो बस इस क्वेश्चन में बस टैक्स दिया था इसलिए मैंने यहाँ वन माइनस टैक्स किया और फिर मैंने सीधा सीधा बीटा ऑफ इक्विटी निकाल लिया और फिर के ई हो गया, के डी हो गया, ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो गया, वैल्यू ऑफ FIRM हो गया। एक ही चीज़ थी, क्या था? टैक्स। अगर टैक्स का रेट दिया है साहब तो यहाँ डेट वन माइनस टैक्स लिखना पड़ेगा साथ में। ठीक है, आगे चल रहे हैं। अब सुनोगे, ए लिमिटेड एक इलेक्ट्रॉनिक FIRM है, FREE CASH FLOW दिया, आर एफ दिया, आर एम दिया, इक्विटी, डेट, टैक्स का रेट, वैल्यू और average overall beta of electronic industry. अब सुनना, हमें अपनी कंपनी का ओवरऑल बीटा नहीं मालूम, ठीक है, पर जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है उसका ओवरऑल बीटा मालूम है और उसका ओवरऑल बीटा कितना है, वन पॉइंट इन इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है उसका बीटा है 1.2, तो हमारा ओवरऑल बीटा कितना होगा, 1.2 एम एम। एम एम का एजम्पशन है। और क्या एजम्पशन है? एजम्पशन ये है साहब कि अगर इकोनॉमी गिरता है तो मान लो कोई इलेक्ट्रॉनिक FIRM 20% से गिरती है, उसको फर्क पड़ता है, तो दूसरी इलेक्ट्रॉनिक FIRM भी 20% से, ओवरऑल बीटा 20% से गिरेगा। मतलब एसेट्स में तो सबका एक जैसा फर्क पड़ेगा पर इक्विटी में एक जैसा फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि किसी में डेट ज्यादा होगा, किसी कंपनी में इक्विटी ज्यादा होगा। फिर से बोल रहा हूं, थोड़ा सा मुश्किल है एजम्पशन।
कि अगर इकोनॉमी गिरा तो मैं इलेक्ट्रॉनिक FIRM, मेरा भी टोटल एसेट्स गिरेगा, वैल्यू गिरेगा, कोई दूसरे उसका भी टोटल एसेट्स उतने से ही गिरेगा, टोटल एसेट्स। लेकिन इसका इक्विटी अलग है, मेरा इक्विटी अलग है, इसका कैपिटल स्ट्रक्चर अलग है, मेरा अलग है। अगर मुझमें डेट ज़्यादा होगा तो मुझे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, समझ रहे हो आप? इट, इट मीन्स एक एजम्पशन पे काम करना पड़ेगा। Overall beta of same industry of all company of same industry, same industry की जितनी भी कंपनी सबका ओवरऑल बीटा सेम रहेगा, ये आपको मानना पड़ेगा। Since overall beta of two company having same industry shall be same, this is 1.2। तो फिर इसका भी हम कितना माने 1.2, और इसके हिसाब से टैक्स का रेट दिया हुआ है तो बीटा ऑफ इक्विटी आया 2.04, तो ये आ गया के 19.28%, के डी आ गया 3.5% और के ओ निकाल लिया 11.375%, ठीक है, और वैल्यू ऑफ FIRM फिर ऑटोमेटिक निकल जाएगा। ठीक है जी, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, नो सर, हो गया। एक एजम्पशन याद रखना, ओवरऑल बीटा सबका सेम रहता है। चलो जी, हमारी इलेक्ट्रॉनिक FIRM है, FREE CASH FLOW 85,000, R F 6%, R M 10%, tax का रेट है 30%। हमारा डेट इक्विटी रेशियो कितना है 1.4। हमारी जैसी ही और एक कंपनी है जिसका बीटा ऑफ इक्विटी है 1.8 और डेट ऑफ इक्विटी कितना है 1:3। सवाल बस सिंपल सा है, क्या उसका बीटा ऑफ इक्विटी यूज कर सकते? नहीं, क्योंकि उनका कैपिटल स्ट्रक्चर अलग है सर और हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर अलग है, अलग अलग है। हाँ, ओवरऑल बीटा हमारा एक जैसा हो सकता है। तो साहब पहले मुझे इसका ओवरऑल बीटा निकालना पड़ेगा और जो इसका ओवरऑल बीटा निकलेगा वो मेरी कंपनी का भी ओवरऑल बीटा रहेगा, और फिर उसको यूज करके मैं बीटा ऑफ इक्विटी निकालूंगा, फिर के ई निकालूंगा, फिर के डी निकालूंगा, फिर डब्ल्यू एस सी सी निकालूंगा, के ओ, और उसके बाद निकलेगा वैल्यू ऑफ FIRM। तो सबसे पहले मांगा calculate overall beta of similar company, इसका ओवरऑल बीटा, ठीक है, इसका तो निकाल ही सकते हैं, ओवरऑल बीटा निकल गया। फॉर्मूला वही है हमारा, फॉर्मूले में तो दिक्कत नहीं है, तो मैं आपको समझा चुका हूँ वेटेड एवरेज। तो beta of asset of A limited shall be 1.4, ये वाला हमारी कंपनी का बीटा ये वाला हो जाएगा, और फिर इसको बेस रखकर हमने बीटा ऑफ इक्विटी निकाल लिया, और बीटा ऑफ इक्विटी से फिर हमने क्या निकाल लिया, के ई, और के ई और फिर के डी निकाल लिया, और फिर डब्ल्यू एस सी सी निकाल कर वैल्यू ऑफ FIRM निकाल लिया। ठीक है, आप ना कैलकुलेटर चलाओगे, मेरी बात समझा, मैं तो बहुत स्पीड से चल रहा हूँ, आप कम से कम कैलकुलेटर चलाकर थोड़ा सा देखोगे कि ये सही आ रहा है कि नहीं, पाउस कर देना बेटा। ठीक है, तो बेसिक क्या है, अगर मैं कहूँ मेरी बुक में, तो मेरी बुक में तो गियरिंग ऑफ बीटा के बड़े सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, पर मैं वही क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो आपके प्रैक्टिस मैनुअल में। ठीक है सर, तो हो जाए क्या क्वेश्चन? यस, ये रहा क्वेश्चन।
ABC a large business house is planning to sell. ABC कोई कंपनी है और सेल करना चाहते हैं होली ऑन सब्सिडरी KLM, और एक बोले large business entity XYZ जो KLM को खरीदना चाहता है। इट मीन्स एक हो गया ABC और इसी KLM, और ABC एक कंपनी है, उसका एक बिजनेस है KLM, जो किसको बेचा जा रहा है, XYZ को बेचा जा रहा है। ये कहानी है अभी तक। XYZ को ऐसा लगता है कि आफ्टर एक्विजिशन जो अर्निंग है KLM का वो 10% से बढ़ जाएगा। Following information ignoring any potential synergistic benefit arising out of possible acquisition are available. Profit after tax KLM for the financial year which has just ended. बोले कितना प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है? बोले 10 करोड़। किसका? इसका साहब, इसका KLM का, ठीक है। KLM after tax profit है, बोले बढ़ेगा हर साल कितने परसेंट से? 7% से बढ़ेगा। Same is expected to continue. साहब XYZ आप हमको खरीदो मत खरीदो, दिक्कत की बात नहीं, हमारा प्रॉफिट तो 7% से बढ़ेगा बढ़ेगा, ठीक है। Post tax market return 10% risk free, मतलब आर एम दिया है और आर एफ दिया है 4%, और this rates are expected to continue. Tax का रेट दिया 30%। XYZ की इंफॉर्मेशन है, ABC सुनो KLM की इंफॉर्मेशन ही नहीं है, ठीक। प्रॉक्सी एंटिटी फॉर प्रॉक्सी का मतलब क्या समझते हैं? जो KLM की जैसी कंपनी है, मतलब अगर ये इलेक्ट्रॉनिक FIRM है तो सामने वाली भी इलेक्ट्रॉनिक, एक जैसा बिजनेस है, बोले ऐसी कंपनी की कुछ इंफॉर्मेशन है। डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया, डेट इक्विटी रेशियो दिया है, ठीक है, प्राइस अर्निंग रेशियो है, और बीटा, बीटा ऑफ इक्विटी दिया है। Assume gearing level of KLM, gearing level of KLM, KLM का जो डेट इक्विटी रेशियो है वो सेम रहेगा किसका? ABC का। ABC मतलब किस रेशियो में? ABC कहाँ भाई? सुनो, ये XYZ है और ये है ABC, अभी मैं गड़बड़ कर देता, मतलब वन इस टू थ्री, मतलब इसका debt equity ratio one is to three रहेगा। अप्रोप्रिएट के ई निकालना है किसका? KLM का। मेरी बात समझो, के ई निकालना ओवरऑल कॉस्ट। तो के ई के लिए सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा? ओवरऑल बीटा। और ओवरऑल बीटा किसका निकालोगे? इसका तो है ही नहीं है, तो इसका मुझे क्या निकालना पड़ेगा? ओवरऑल बीटा प्रॉक्सी का। और ये मान के चलेंगे कि क्योंकि ये सेम कंपनी है ओवरऑल, अ, प्रॉक्सी और KLM, तो इसका ओवरऑल बीटा जो निकलेगा हम ये मान लेंगे कि वही KLM का है। और ओवरऑल बीटा से क्या निकालेंगे? बीटा ऑफ इक्विटी। और बीटा ऑफ इक्विटी से क्या निकालेंगे उसके बाद? के ई। चलो जी, तो सबसे पहले ओवरऑल बीटा ऑफ प्रॉक्सी निकाल रहे हैं। बीटा ऑफ इक्विटी दिया 1.10, चेक करूँ, हाँ 1.10, और डेट 1 4, मतलब डेट है 1 4, 4 प्लस 1 करना पड़ेगा ना, 4 4 प्लस 1, 1 माइनस टैक्स, तो ये आ गया। ये क्या आया बेटे, ये आया ओवरऑल बीटा ऑफ प्रॉक्सी, और हम मानेंगे कि ये जो प्रॉक्सी का बीटा है वही हमारा भी बीटा है, बस डेट इक्विटी रेशियो के अंदर कितना है वन इज टू थ्री। तो प्रॉक्सी का ओवरऑल बीटा यहाँ लिखा और यहाँ मैंने काम कर दिया तो बीटा ऑफ इक्विटी निकल गया, बीटा ऑफ इक्विटी ये आ गया। अब बीटा ऑफ इक्विटी को आपने यहाँ आर एफ दिया है चार percent, R F R F R F R F कहाँ है पता नहीं भाई, ये आर एफ दिया चार, दस माइनस चार तो रिस्क प्रीमियम आ गया अच्छे, और फिर इसको बीटा ऑफ इक्विटी से मल्टीप्लाई किया, this is के। यहाँ हमसे वैल्यू ऑफ FIRM मांगा नहीं है, ठीक है, ओके सर, बात समझ में आती है। और हमसे क्या मांगा, हमसे मांगा है वैल्यू, वैल्यू मांगा है ना भाई, वैल्यू ऑफ FIRM मांगा क्या, a range of value for KLM both before and after any potential synergistic benefit to XYZ of acquisition. अब हमें वैल्यू निकालना बेटे, पॉइंट यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, के निकालने में कोई दिक्कत नहीं, इंस्टीट्यूट ने इसके बाद पॉइंट नंबर 2 में खेल खेल लिया और ऐसा कैलकुलेशन है कि हमें हमारे होश उड़ गए भैया कहाँ लिखा कि कैसे करना है। देखो अब यार वैल्यू कैसे निकालें, आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन दिया है सर, इंफॉर्मेशन तो इतनी सारी है। एक तो डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया है, डिविडेंड पे आउट रेशियो, और एक ये प्राइस अर्निंग रेशियो भी दिया है। तो इंस्टीट्यूट ने डिविडेंड ग्रोथ मॉडल से और प्राइस अर्निंग वाले मॉडल से दोनों ही से वैल्यू निकाल के रखा है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा ना एम्बिगियस क्वेश्चन है, तो ठीक पहला वाला पॉइंट तक तो ठीक है, गियरिंग ऑफ बीटा समझाना था वो समझ में आ गया। पॉइंट नंबर बी में खेल है एक्चुअल में। तो हम क्या करें, हम डिविडेंड ग्रोथ मॉडल से वैल्यू निकालें। ठीक है सर, कितना कमा रहा है अभी, अभी हम कमा रहे हैं, केएलएम की वैल्यू निकालना है, 10 करोड़ कमा रहा है सर। हाँ नो डाउट कि 7% का ग्रोथ है, 7% बढ़ जाएगा, ठीक है, ग्रोथ रेट तो दिख रहा है 7%, लेकिन साहब डिविडेंड कितना दोगे, डिविडेंड ग्रोथ सर केएलएम का डिविडेंड कितना है, केएलएम का तो सर डिविडेंड ही नहीं है। पहले सर ये केएलएम ना किसमें थी, एक्स वाई जेड में थी कि एबीसी में थी सर, जब डिविडेंड दिया जा रहा था 50%, और अब ये एक्स वाई जेड खरीद रहा है तो डिविडेंड दिया जाएगा 40%। सर कौन सा ले, 50% मेंटेन रहेगा कि चल दोनों ही ले लो, हद हो गई। ऐसे उन्होंने किया, बोले अगर डिविडेंड पे आउट रेशियो 40% है तो 10 करोड़ कमाओगे, उसका 40% डिविडेंड, उसको 7% से बढ़ेगा बढ़ेगा, और ये जो निकला है और 7% का ग्रोथ है तो इसकी वैल्यू निकल जाएगी।
ये वैल्यू आ गई एक सौ आठ रुपये। अगर डिविडेंड पे आउट रेशियो कितना है? चालीस परसेंट। अगर डिविडेंड पे आउट रेशियो कितना है? पचास परसेंट, तो उसके हिसाब से वैल्यू निकाल लिया। दूसरा कौन से मॉडल से निकाला? प्राइस अर्निंग रेशियो मॉडल से। कैसे निकाला? Value of equity profit after tax into price earning ratio कर दिया, तो ये आ गया सौ लाख। या फिर बारह कर लिया, मतलब प्राइस अर्निंग रेशियो में भी हम फंसे हुए थे कि किसका यूज करें। अच्छा ए बी सी ये तो उन्होंने यूज किया नहीं, एक तो ये यूज किया, इससे बोले कोई मतलब ही नहीं है। एक उसने ये वाला प्रॉक्सी वाला यूज किया, डिविडेंड पे आउट रेशियो भी कौन सा वाला यूज किया? प्रॉक्सी वाला यूज किया। बोले प्रॉक्सी जो डिविडेंड देता हम भी वही डिविडेंड देंगे, ठीक है ओके सर। तो अब बारह यूज किया, तो बारह यूज किया तो वैल्यू निकल के आ गया, और वैल्यू कितना है? एक सौ बीस लाख रुपए। तो वैल्यू कितना देना भाई, मुझे ये समझ नहीं आया, आप के एल एम को खरीद रहे हो कितना पैसा? तो उन्होंने कहा मिनिमम एक रेंज दे दिया, बोले मिनिमम हम देंगे एक सौ आठ सबसे कम, नहीं सबसे कम कितना, सौ सबसे कम मिनिमम, और ज़्यादा से ज़्यादा कितना देंगे एक सौ छत्तीस। रेंज डेवलप कर लिया, ठीक। दोनों मॉडल से किया, डिविडेंड ग्रोथ डिविडेंड फोर्टी परसेंट और प्रॉक्सी वाला, प्राइस अर्निंग रेशियो टेन और प्रॉक्सी वाला, ठीक। मतलब जो है के एल एम को खरीदने के बाद एक्स वाई जेड अपने हिसाब से देगा कि फिर प्रॉक्सी की तरह देगा। लेकिन एक बात और भूल गए कि साहब आप कैसी बात कर रहे हो, कहीं ये भी तो लिखा है ना कि अगर हम के एल एम को खरीद ले तो दस परसेंट से इंक्रीज हो जाएगी, तो वो सिनर्जिक बेनिफिट भी तो आप लीजिए ना दस परसेंट से इंक्रीज। तो फिर इंस्टीट्यूट ने क्या किया इस क्वेश्चन में, फिर दस परसेंट और बढ़ा दिया। इट मीन्स वापस सब कैलकुलेशन हुआ, पोस्ट नाम दे दिया पोस्ट सिनर्जिस्टिक वैल्यू, जितना था उसको दस परसेंट से बढ़ाया, वापस फिर सात परसेंट से बढ़ाया और फिर चालीस परसेंट किया, ठीक इसी तरह से। और इसमें भी अर्निंग को दस परसेंट से बढ़ा दिया गया, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन। क्वेश्चन अच्छा नहीं था, अगर मैं कहूँ क्वेश्चन मैंने अच्छा सेलेक्ट नहीं किया था, लेकिन उसका पॉइंट नंबर ए था बीटा ऑफ इक्विटी वाला, वो इंपॉर्टेंट था। बस अब सब कुछ खत्म है, CORPORATE VALUATION में कुछ नहीं है। अभी क्या करना, एक क्वेश्चन है आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ वाला, तो वो मैं नोट्स में दे देता हूँ, आप कर लोगे, मुझे पूरी उम्मीद है, बहुत ज़्यादा नहीं, वो नोट्स में है। अब मर्जर बचा हुआ है, मर्जर में स्वैप रेशियो वगैरह है, और मेरे ख्याल से मर्जर बहुत ज़्यादा मुश्किल मुझे लगा नहीं कभी भी, मतलब मैं जितना पढ़ा रहा हूँ मुझे ऐसा लगता है मर्जर बड़ा सिंपल सा टॉपिक है। एक बार कमेंट्स में बताइए करना है कि टाइम निकल चुका है, क्योंकि एग्ज़ाम बिल्कुल करीब आ चुके हैं, इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ ज़रूरत है या खुद से कर लोगे, ठीक है। Bye, thank you so much.